तो ज्ञान ही ब्रह्म है। और जो भारत शब्द का अर्थ रहा है, भारत शब्द है लैंड ऑफ सीकर्स, जो ज्ञान के प्रति बहुत ही इच्छुक हैं, भूखे हैं, वही धरती भारत है। तो अल-बरूनी ने जो कहा था जब भारत की कई वर्ष पहले, 700-800 साल पहले, जो उसने सबसे बड़ा कंक्लूजन दिया था कि तीन चीज है भारत में जो है ना, एक व्यक्ति है वो मतलब कॉम जनरली लोग सच बोलते हैं, लोग मरने से नहीं डरते हैं, और लोग ज्ञान पर बहुत ही ज्यादा गर्व करते हैं और बहुत उसको वैल्यू देते हैं। नमस्कार, संगम टॉक की टीम को धन्यवाद कि मुझे आज तीसरी बार ये मंच प्रदान किया। और आज का जो विषय है, ये आप समझ लो कि पूरा जीवन शायद मेरा इसी में बीते कि भारत का जो प्राचीन ज्ञान विज्ञान है वो क्या रहा था। और होता क्या है कि देखिए, प्राचीन होना, पुराना होना बेहतर तभी होगा जब आज के समय में भी वो प्रासंगिक होगा, रेलिवेंट होगा। अगर आज के समय में कोई ज्ञान व्यवहारिक है, उसको हम यूज कर सकते हैं डे टू डे लाइफ में, तो बहुत ही अच्छी बात है। तो एक कैटेगरी ये होती है कि आ, हम पास्ट में क्यों जाएं, तो हम पास्ट में बस खोजने के लिए जा रहे हैं कि क्या हम वहां से नेक्टर को, बहुत ही खूबसूरत जो ज्ञान है, विज्ञान है, नॉलेज है, उसको हम क्या ला सकते हैं सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए। ये जो टॉपिक है इसको अगर मैं समझाना चाहूं, इंडिया से भारत, ये इंग्लिश टू हिंदी ऐसा कुछ नहीं है, बट हम हर चीजों को जो वेस्ट की ओर देखते हैं, कुछ भी नई चीज होती है, जैसे योग, जब योगा बनता है तब एक्सेप्टेंस इंडिया में ज्यादा बढ़ा, ऐसा नहीं है कि योग नहीं था भारत में, ठीक है। तो भारत की चीजें ही जब बाहर से पैकेज होके आती है तो बहुत अच्छे से हम एक्सेप्ट करते हैं, तो हम इसे पहले क्यों नहीं करते, मतलब हमें पहले करना चाहिए ना ये। तो ये कॉन्फिडेंस क्योंकि लूज हुआ है, और क्यों लूज हुआ है, क्योंकि हम गुलाम रहे, और गुलाम रहना, परतंत्रता सहना, सिर्फ ये नहीं है कि आपके शासन व्यवस्था में आप गुलाम बने हुए, आपकी जो सोचने की तरीका है वो गुलाम प्रवृत्ति की हो जाती है, आप, आप कॉलोनाइज्ड हो जाते हैं। तो ये जो पहला सब टॉपिक है ये है decolonisation of mind, हम उस हैंगओवर से कैसे निकले जो अभी तक हम छूटे नहीं है। और दूसरा था कि आ, मैं अपने एक मित्र से मिला तो ऐसे ही आउट ऑफ क्यूरियोसिटी प्रश्न किया कि हमारा मैथ्स में क्या कंट्रीब्यूशन है, पूरे दुनिया को, विश्व को हमने गणित में क्या दिया है। तो उसने हंसते हुए कहा जीरो। इट वाज लाइक कि वो ये नहीं कह रहा था कि zero as a number system में वो दिया, बट कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था, इट्स ये अप्रोच था कहने का। तो आ, क्योंकि आ, मुझे शास्त्रों का अध्ययन करने का मौका मिला और आपको ये बताने में मुझे खुशी होगी यहाँ तक मैं कैसे पहुंच गया। अभी इंट्रोडक्शन में कृषि की बात हो रही थी, तो कृषि में जो वृक्षायुर्वेद ग्रंथ है, आ, उसको मैंने रिट्रीव किया जो एग्री हिस्ट्री फाउंडेशन है और उसको अप्लाई करने की कोशिश की। लेकिन क्या है ना कि वृक्षायुर्वेद मतलब आयुर्वेद का ज्ञान होना चाहिए और आयुर्वेद की समझ के लिए आपको वैशेषिक दर्शन होनी चाहिए। इट्स लाइक फिजिक्स आप सीधे नहीं समझ सकते, है ना। फिजिक्स के समझने के पहले आपको मैथमेटिक्स आनी चाहिए, आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग नेचर की होती है। आप क्लास सिक्स तक सेवन तक पढ़ते हैं, उसके बाद अच्छे से फिजिक्स आपको पढ़ाया जाता है। तो मुझे दर्शन शास्त्र के पास जाना पड़ा वृक्षायुर्वेद को ठीक ठीक समझने के लिए। तो दर्शन शास्त्र मुझे एक नहीं छह एक गुच्छे में मिले, ठीक है। उसमें न्याय मिला, वैशेषिक जैसे हमने अभी कहा, वेदांत मिला। मतलब स्वामी विवेकानंद ने जो दर्शन शास्त्र प्रोपगेट किया वो वेदांत दर्शन था। हम भगवत गीता से जो इंस्पायर होते हैं वो सांख्य दर्शन है, ठीक है। हम जो यज्ञ की परंपरा देखते हैं वो मीमांसा दर्शन है, पूर्व मीमांसा दर्शन। और जो हम पतंजलि योग की बात करते हैं वो योग दर्शन है। तो आप देखो कि ये पूरी की पूरी जो साइंसेस है वो किसी ना किसी रूट से आई है और वो जड़ क्या है, दर्शन, जो लूजली में इंग्लिश में हम उसको कहते हैं फिलोसफी। लेकिन मैंने जैसा कहा लूजली मतलब एग्जैक्टली दर्शन फिलोसफी नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि फिलोसफी पे हम कभी आएंगे कि क्या होती है, बट दर्शन को आज हम स्वयं देखेंगे कि दर्शन शास्त्र क्या है। और दर्शन मतलब देखना, जैसे अगर सीधे सीधे हम समझे तो दृष्टिकोण मतलब पर्सपेक्टिव, किसी भी चीज को देखने का नजरिया, मेरा जो डायमेंशन है समझने का, तर्क लगाने का, वो साइंस का हो सकता है, वो धर्म हो सकता है, वो सोशल साइंस हो सकता है। किसी भी फील्ड में आपका जो अप्रोच है देखने का, अगर वो चश्मा क्लीन नहीं है तो आपको हर चीज धुंधली दिखेगी और आप परसीव नहीं कर पाओगे। इसलिए हमें इंटेलिजेंट होने के लिए, सीधा सीधा मैं कह रहा हूं कि आपको अगर बुद्धिमान बनना है तो किसी भी सब्जेक्ट, किसी भी अनुभव को लेने से पहले दर्शन शास्त्र का ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। तो आज का हम सेशन फिर प्रारंभ करते हैं। तो ये जो पुनर्जागरण शब्द मैंने प्रयोग किया है, तो हिस्ट्री में हमने बहुत पढ़ा है यूरोप का पुनर्जागरण, यूरोपियन रेनाइसेंस, ठीक है। तो जैसे 1991 में जो हम बात करते हैं कि इकोनॉमिक फ्रीडम, वर्ल्ड मार्केट के लिए भारत ओपन हो गया, मतलब आर्थिक रूप से स्वतंत्र नहीं हुआ था भारत सैंतालीस से इक्यानवे के बीच में, मतलब वो समाजवाद, कम्युनिज्म के डायमेंशन में था, ठीक है। हम रशिया को फॉलो करते थे, ठीक है। तो 47 में हम बोलते हैं पॉलिटिकल फ्रीडम हमें मिली, मतलब हमारा अपना शासन तंत्र हुआ। लेकिन कई एक्सपर्ट ये कह सकते हैं कि ये भी एक प्रॉक्सी गवर्नमेंट थी, कोई रशिया का सुनता था, कोई किसी और देश का सुनता था, मतलब हम अपना डिसीजन खुद नहीं ले पाते थे, और कैसे ले पाते, तुरंत ही आजाद हुए थे। तो ये चलिए दो फ्रीडम तक हम आए, लेकिन सोचने का फ्रीडम है ना कि अपनी चीजें जो हमें अच्छी नहीं लगती है। देखिए, बाहर की अच्छी चीजों को एक्सेप्ट करने में कोई बुराई नहीं है, हमें साइंस, ज्ञान, विज्ञान जरूर लेना चाहिए, क्लोज्ड माइंडसेट नहीं होना चाहिए। लेकिन अपना जो भी परंपरा होता है, ट्रेडिशन होता है, उसको हम पूरा एक दो जनरेशन जो है बहुत हीन भावना से देखता है और वो चीजें छूटती जाती है। फिर जब रीपैकेज होके आती हैं, उसका शायद इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट आपके पास नहीं होता, वो बिलियन डॉलर ऑफ इंडस्ट्री बन के आ जाती है, जैसे मेडिटेशन है, है ना। तो जो रीपैकेजिंग है उससे हमें बचना है। और राजीव मल्होत्रा जी ने बहुत शानदार पुस्तक लिखी बीइंग डिफरेंट, जिसने मुझे बहुत इंस्पायर किया और मेरे अप्रोच को बहुत हद तक ठीक किया। तो हम जो जनेऊ पहनते हैं, जो थ्रेड हम बोलते हैं, ये कई वर्षों तक मुझे कारण नहीं मालूम था कि ये जनेऊ हम पहनते क्यों हैं। जो यज्ञोपवीत संस्कार होता है, ये हम क्यों करते हैं। सोलह संस्कार में जो एक संस्कार है, बहुत ही महत्वपूर्ण संस्कार है, नहीं कारण मालूम था। आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा से उसका जब उत्तर मिला तो पता चला कि हर वक्त, हर दिन जब आप अपने जनेऊ को देखते हैं तो एक ऋण को याद करते हैं। एक नहीं, तीन धागे हैं तो तीन ऋण, छह धागे हैं तो छह ऋण। उधार, आपके ऊपर एक उधार है। आप जब जन्म लेते हैं तो पितृ ऋण है, माता पिता का ऋण है। आपको जिन्होंने काम, क्रोध, लोभ, मोह, ईर्ष्या, जो गुरु हुए, जिन्होंने दीक्षा दी, जो हमें हमें सभ्य बनाए, एनिमल से, जानवर से मनुष्य की ओर ले गए, उनका एक ऋण। और ये जो ज्ञान विज्ञान है, इसको जिन्होंने एक्सप्लोर किया, जैसे हम साइंटिस्ट कहते हैं ना कि किसी एक साइंटिस्ट ने डिस्कवरी की नॉलेज की, तो ऐसा नहीं कि वो नॉलेज प्रकृति में होता नहीं है। अब न्यूटन ने जो न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन दिया, तो ऐसा नहीं कि न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन पहले नहीं थी, है ना, वो प्रकृति में घटित ही हो रही थी। तो उसी प्रकार हमारे जो भारत की परंपरा में जो एक्सप्लोरर हैं, जो सबसे ज्यादा नॉलेज सीकर हैं, सबसे ज्यादा ज्ञान को समझते हैं, सबसे ज्यादा इंटेलिजेंट हैं, वो है हमारे ऋषि। तो उनका भी एक उधार है। अगर हम आयुर्वेद का प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है, तो चरक जी का, सुश्रुत जी का, वैशेषिक दर्शन में जो हम यहाँ पर देख रहे हैं महर्षि कणाद का, इन सभी का डेप्थ है, उधार है हम पर। तो अपने जीवन काल में हमें इन सभी ऋणों को ध्यान में रखना चाहिए और उनके प्रति समर्पण, और हो सके तो अगर हम ऋण को चुका सके तो हमें वो कोशिश करनी चाहिए। तो ये जो धर्म जिज्ञासा है या जो हमने ऋण की बात की है, जनेऊ पहनना, ये आता है पूर्व मीमांसा दर्शन में, कर्मकांड। तो यहाँ पर मैंने महर्षि जैमिनी का नाम दिया है सबसे अंत में। तो छह दर्शन हुए, महर्षि कणाद, कणाद ने दिया वैशेषिक, महर्षि गौतम ने दिया न्याय दर्शन, महर्षि कपिल ने दिया सांख्य दर्शन, महर्षि पतंजलि ने दिया योग दर्शन और महर्षि वेद व्यास ने दिया वेदांत दर्शन। तो एक एक करके हम आ, सभी से होते हैं, ठीक है। तो मुंडक उपनिषद में एक बहुत ही शानदार श्लोक है, जिसमें ये एक्सप्लेन किया गया है कि विद्या दो प्रकार की होती है, पराविद्या और अपराविद्या, ठीक है? परा, परे, बियॉन्ड। जो शब्दों से जिस चीज को हम बांध सकते हैं, जिस भी ज्ञान विज्ञान को जब हम एक्सप्लेन करते हैं वो शब्दों से हम डिफाइन कर पाए, समझा पाए, वो अपराविद्या में होगी। और जो शब्दों से भी परे है, जैसे दो व्यक्ति बात कर रहे हैं और कह रहे हैं हमारे यहाँ का गुलाब जामुन बहुत ही बढ़िया है, स्वादिष्ट है, तो दूसरे व्यक्ति ने कहा कि कैसा है, मतलब कैसा मीठा है, तो कैसे बताएं कैसा मीठा, आओ हमारे यहाँ कभी आ, हम खिलाते हैं गुलाब जामुन को, तब तुम्हें पता चलेगा कि कैसा मीठा है। तो आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि एग्जैक्टली कैसा गुलाब जामुन मीठा है, ठीक है। तो शब्दों का क्या है, वाक्य का, हमारे बातचीत का एक लिमिटेशन है, हम हर चीज को शब्दों से एक्सप्लेन नहीं कर सकते, ठीक है। तो दूसरा डायमेंशन हो जाता है अनुभव का डायमेंशन, जो पराविद्या में है। और अगर इसको और तोड़ने का कोशिश करें तो शब्द, अर्थ और ज्ञान, ये तीन कैटेगरी में हम तोड़ते हैं, जो पतंजलि योग सूत्र में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। किसी भी चीज को हम पहले शाब्दिक समझते हैं, ठीक है, और अगेन वो इनकम्प्लीट होगा। जैसे किसी बच्चे को ज्ञान नहीं है कि पेड़ क्या होता है, वृक्ष क्या होती है, ट्री क्या होता है, उसको मैंने कहा पेड़। अब अगर उसने पेड़ा वो जानता है तो वो पेड़ और पेड़ा से कंफ्यूज हो सकता है, उसने नहीं जाना, तो शब्द बस वो याद कर लिया, उसको अर्थ का ज्ञान नहीं होगा। फिर शायद हमने उसे फोटो दिखा दिया, अपने फोन से फोटो दिखा दिया या उसके टेक्स्ट, टेक्स्ट बुक में दिखा दिया कि इसको पेड़ कहते हैं, तो उसे शायद अर्थ भी समझ में आ गया, लेकिन ज्ञान नहीं होगा कि वो जो पेड़ है वो बीज से निकला है, एक छोटे से बीज में पूरा का पूरा वृक्ष समाया हुआ था, उसमें कई जीव जंतु, माइक्रोब्स, कई जीवन वहां से आते हैं, वो कई व्यक्तियों को छाया प्रदान करती है। ये एक वृहद नॉलेज है, मतलब पेड़ आते ही हमारे ध्यान में अभी जैसे आता है, ध्यान में आ जाता है ना इन्वायरमेंट, पर्यावरण को बचाना है, तो हम अर्थ से थोड़ा आगे बढ़ गए, उसका पूरा डायमेंशन को हम समझने की कोशिश किए। तो किसी भी समझ, किसी भी कंसेप्ट को समझने का तीन स्टेज में हम बात कर सकते हैं। एग्जैक्टली वोकैबुलरी क्या है, शब्द का मीनिंग क्या है, उसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या है जब किसी कंटेक्स्ट में प्रयोग होता है। जैसे धर्म शब्द है, अब इसका एक अर्थ नहीं है, जैसे इसका जो इंग्लिश में ट्रांसलेशन कर दिया गया रिलीजन, ये एक अनभिज्ञता थी कि संस्कृत जो है वो सिंगल लिंग्विस्टिक है, मतलब एक शब्द का एक ही मीनिंग होता है। बट हमें पता है कि धर्म शब्द के कई अर्थ निकल कर आते हैं। अग्नि का धर्म होता है जलाना, हम ऐसे बात करते हैं। फिर हम परोपकार को कहते हैं कि ये धर्म है, है ना। तो धर्म शब्द अलग-अलग अर्थों में आता है जब उसका उस कंटेक्स्ट में, उस वाक्य में, उस स्थान पर, उस स्थिति में, परिस्थिति में प्रयोग होता है, ठीक है। तो अभी हमने देखा कि वर्ड्स और अब जो एक्सप्लेनेशन है उसकी लिमिटेशन होती है। तो ऋषियों ने, हमारे जो महर्षि हैं, उन्होंने ये बात बहुत पहले समझ ली थी कि शब्द से परे हमें जाना पड़ेगा।
तो प्रारंभ करते हैं न्याय दर्शन से, ठीक है। न्याय दर्शन, बहुत कोई इन्हें तर्क शास्त्र से जानते हैं। अब देखिए, मैं आज भी जो भी बात करने वाला हूं, इसको समझना, लॉजिकली इंटरप्रेट करना, गलत है क्या सही है स्वयं से समझना, ये जो टैलेंट है, ये जो अंडरस्टैंडिंग है, ये आपको न्याय दर्शन देगी, वाद की अंडरस्टैंडिंग पहले देगी। दो व्यक्ति जब बात करते हैं तो आज के समय में क्या होता है, हम अपनी बारी का इंतजार करते हैं कि अब हम ये बात कहेंगे, और सामने वाले के कंसेप्ट को, बातचीत को हम नहीं सुन पाते हैं, नहीं समझ पाते हैं, और at the end ego clash होता है, एग्रेशन में वो कन्वर्ट होने लगता है। तो जब भी दो व्यक्ति जब बात करें और एक जीतना चाहता है कि देखो मैं आज ऐसा फैक्ट आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, ऐसा लॉजिक मैं दूंगा कि आपका जो अंडरस्टैंडिंग है वो ध्वस्त हो जाएगा, मैं उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूं और समझने को तैयार नहीं है, और मैं जीतना चाहता हूं डिबेट को, दैट इज जल्प, ठीक है। वाद क्या होता है कि दो व्यक्ति बैठे हैं, दोनों जब जाएंगे बातचीत के बाद तो दोनों के नॉलेज में वृद्धि होगी, किसी का अहंकार बीच में नहीं आएगा, दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे से सुन रहे होंगे और पर्पस होगा अपने नॉलेज की वृद्धि करना। और वितंडा होता है कि मुझे सुनना नहीं है कि सामने वाला क्या कह रहा है, मैंने अपना माइंड बना के रखा है, मुझे बस गलतियां ढूंढनी है कि देखो आपने वो शब्द का उच्चारण ठीक से नहीं किया, आपकी ऑथोरिटी क्या है कि आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, आपको मैं नहीं सुनना चाहता, ठीक है, उसने तो ये कहा था, है ना, मुझे ये चीज ऑलरेडी मालूम है। इस तरह की जो बातें होती है, मतलब डिस्कशन के लिए ऑलरेडी तैयार नहीं है, आपकी गलतियों को जो निकालने के लिए बैठा है, तो ये हो जाता है वितंडा, ठीक है। तो आज के हमारे परिप्रेक्ष्य में चाहे न्यूज डिबेट देख लें या एक ग्रुप डिस्कशन हो या दो व्यक्तियों के बीच में हो, वो रोजगार के ऊपर कोई बात करे या देश के ऊपर बात करे, तो जनरली जल्प या वितंडे पे वो चला जाता है, वाद नहीं होता है। तो कम्युनिकेशन लेवल अगर हम स्टैब्लिश नहीं कर पा रहे, और इंग्लिश अच्छे से कहना कम्युनिकेशन लेवल नहीं है, अपनी बातों को सही ढंग से रखना, और वो तभी रख पाएंगे जब आपने सामने वाले की बातों को बहुत कंप्लीटली सुना है और उसे संतुष्ट किया है, ठीक है। तो न्याय दर्शन बहुत ही अच्छी विधि परंपरा बताता है, और यही परंपरा शास्त्रार्थ में जाती है। एक शास्त्रार्थ परंपरा जो हमारे, जो हम जानते हैं कि आद्य शंकराचार्य और मंडन मिश्र के बीच में हुई, तो उन्हें एटलीस्ट न्याय दर्शन मालूम है। अगर आपको वाद करना नहीं आता है तो आप विवाद करने लगेंगे, ठीक है। और योग दर्शन कहता है कि श्रद्धा वीर्य स्मृति समाधि प्रज्ञा पूर्वक इतरेषाम। श्रद्धा है ना, आप अगर मैथमेटिक्स के क्लास में बैठे हैं स्कूल में, तो आप ये नहीं कहते हैं कि ये टीचर कहाँ से पढ़ा है, मुझे इस पे विश्वास ही नहीं है, ये क्या कह रहा है, मुझे मैथ्स में भरोसा नहीं है, मुझे मैथ्स जानना ही नहीं है, मुझे मैथ्स झूठा लगता है। अगर इस अप्रोच से आप बैठे हैं तो आज तो आप कुछ सुन भी नहीं पाएंगे, कुछ आप एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे। तो पहली प्रोसेस ये होती है कि श्रद्धा होनी चाहिए, रेवरेंस, है ना। आप एटलीस्ट सुनने के लिए तैयार हो, एक शांति से आप पहले वक्ता को सुनते हैं, वो गुरु हो सकते हैं। उसके बाद है वीर्य, एक्साइटमेंट, उत्साह। अगर आप में जानने की इच्छा नहीं है, आप जानना ही नहीं चाहते हैं, तो आप नहीं कुछ सीखेंगे, तभी आपकी स्मृति बनेगी। और मेमोरीज जब बनती है, स्मृति जब बनती है, तब कई वर्षों के बाद आप कनेक्टिंग दी डॉट्स कर पाते हैं। मतलब दस चीजों को जब आप जोड़ पाते हैं तभी आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है। जब एक चीजों को आप टुकड़ों में देखते हैं तो आप पूरी चीजों को समझने की क्षमता आप खो देते हैं। तो ये कब होगी? जब चीजें आपको याद रहेगी। तो आपने अगर एक्साइटमेंट से, उत्साह से सुना नहीं है, श्रद्धा से सुना नहीं है, तो आपको वो चीज ज्ञान विज्ञान को लेने में बहुत कठिनता आएगी। तो ये पहले अध्याय के बीसवें सूक्त में योग दर्शन में ये बात है। इसके बाद आता है जो तीनों दर्शन में आता है, न्याय, सांख्य और वैशेषिक में, प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान प्रमाण। ठीक है, प्रमाण मतलब प्रूफ, जो हम कोर्ट में कहते हैं गवाह, सबूत। तो आप देखिएगा कि कोर्ट रूम में जो डिस्कशन होता है वो डिबेट और लॉजिक पर फैसला नहीं सुना दिया जाता है कि इस क्रिमिनल को ये सजा दी जाएगी। अंत में क्या माना मांगा जाता है? प्रमाण, प्रूफ। तो आप ये बात पहले तो आप ध्यान में रख लो कि लॉजिक लगाना, डिबेट करना, बहुत अच्छा स्टेटमेंट देना, कुछ कोट करना, ये व्यक्ति को संतुष्ट नहीं कर सकता है, ये प्रमाण नहीं है और ये आपका प्रोसेस भी नहीं होना चाहिए। तो प्रत्यक्ष प्रमाण क्या होता है? ये हम बचपन से सुनते हैं, प्रत्यक्ष, अक्ष, अक्षु, आंख। तो सिर्फ आंख नहीं, जो आपकी ज्ञानेंद्रियां हैं, आपके जो आंख, नाक, कान, मुंह, जिह्वा है, और वर्तमान काल में राइट एट द मोमेंट आपके सामने घटित होती है, उसे, उस नॉलेज को जब आप देखते हैं तो उसे आप कहते हैं प्रत्यक्ष प्रमाण। जैसे आपने रॉकेट को उड़ते हुए अगर देखा आंख से, तो आप, आप कोई लॉजिक नहीं करते कि ये चीज उड़ी है कि नहीं उड़ी है, ठीक है, आप कंप्लीटली संतुष्ट हो जाते हो, इसमें वाद नहीं होगा। ये सबसे ज्यादा व्यक्ति को संतुष्ट करता है जब आंख के सामने कोई चीज घटित हो। दूसरा होता है अनुमान प्रमाण, and again it is not just guess. सूर्य को जो हम देखते हैं पूर्व से पश्चिम की ओर जाते हुए, तो हम कभी मूवमेंट नहीं देखते हैं, हम सूर्य को मूव करते नहीं देखते हैं, ठीक है।
हम ये देखते हैं कि हर तीन घंटे में, चार घंटे में, दो घंटे में सूर्य की स्थिति बदल गई। आकाश में जो सूर्य है वो अपनी पहली स्थिति से कहीं दूसरे जगह पे चला गया है, ठीक है। और हर दिन दिन और रात होता है तो हमें लगता है फिर से सूरज आया। तो प्रत्यक्ष रूप से हम एग्जैक्टली देख नहीं पाते हैं कि मूवमेंट हो रहा है। लेकिन किसी बच्चे को हमने देखा है साइकिल चलाते हुए, तो हमने देखा है कि जब चक्का घूमता है, साइकिल घूमता है, तो वो बच्चा और साइकिल अपने स्थान से चला जाता है। तो कोई चीज अपना स्थान अगर बदलती है मतलब उसमें एक गति है। ये मेरा पहले का प्रत्यक्ष अनुभव है और उस अनुभव के आधार पर हम एक अनुमान लगाते हैं। तो इसे हम कहते हैं कार्य कारण सिद्धांत, कॉज एंड इफेक्ट एनालिसिस। किसी चीज के होने का कोई ना कोई कारण जरूर होगा। तो जैसे घर में अगर कुछ लड्डू चोरी हो गई तो हमने कभी देखा है कि घर में जो बच्चे हैं वो लड्डू चोरी कर रहे हैं, तो अगर लड्डू गायब हो गए तो हम अनुमान लगा लेते हैं कि इसने ही किया होगा, लेकिन उसने उसको आपने प्रत्यक्ष नहीं किया है, है ना। So it's a kind of, हम कहते हैं अनुमान। तो अनुमान देखिए आपके आंख के सामने नहीं होता है, फिर भी इसका आप कई जगह इस्तेमाल करते हैं और यहीं से विज्ञान निकल कर आता है। ना हम इलेक्ट्रॉन को देख सकते हैं, हमने कैथोड रे एक्सपेरिमेंट किया था, हमने प्रॉपर्टीज के रूप में एनालाइज किया था, हमारे कई फिजिक्स मैथमेटिक्स के कई कंसेप्ट्स हम मैथमेटिक्स के सहारे उसको समझने की कोशिश करते हैं, इन्फिनिट सीरीज, कैलकुलस, कई चीज लगाते हैं और सही में ये प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं है, ठीक है। तो अनुमान प्रमाण से कई विज्ञान निकल कर आते हैं। हम डेटा को एनालाइज करते हैं, हम ग्राफ को एनालाइज कर कर प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं कि बारिश कब होगी, नहीं होगी, तो उस चीज को हम कहते हैं अनुमान, ठीक है। अब वेदांत दर्शन में जो अप्रोच है, अब वो दर्शन शास्त्र क्या है उस पर हम आज नहीं बात कर रहे हैं, क्योंकि हर दर्शन शास्त्र हंड्रेड आवर्स एटलीस्ट ले लेगा। लेकिन जो अप्रोच है किसी भी दर्शन शास्त्र में बढ़ने का, जो हमारे ऋषि मुनियों ने दिया है, वो अप्रोच शायद अपने जीवन में हम प्रयोग में ला सकते हैं। जैसे वेदांत दर्शन हमारी चार अवस्था के बारे में बात करता है, जागृत, निद्रा, सुषुप्ति, तुरीय। जागृत जो आप जगे हुए हैं, ठीक है, जो आप खेल रहे हैं, कूद रहे हैं। निद्रा जो आप सोए हुए हैं जिसमें आपको सपने आते हैं, स्वप्न। सुषुप्ति आप सोते हैं जिसमें कोई सपना नहीं आता, एकदम डार्क, और लगता है कि ये तो पांच ही मिनट हम सोए थे और पूरा रात बीत गया। और तुरीय ऑफ कोर्स जिस पर आज हम नहीं बात करेंगे, लेकिन ये भी आपकी एक स्टेज है जिसमें आपकी चेतना के स्तर, अवेयरनेस लेवल सबसे ज्यादा है। सही बात है, जब आप सोए रहते हैं आपको अपने शरीर का भी ध्यान नहीं रहता है, ठीक है, मतलब उठने के बाद भी पता चलता है कि वो तो अच्छा वो रियलिटी नहीं थी, वो तो सपना था, है ना। आपको अपने बॉडी पोजीशंस के बारे में नहीं पता, आप तो ऐसे सोए थे, ऐसे कब हो गए नहीं पता, तो अवेयरनेस लेवल आपकी नहीं रहती है। तो हमारे ऋषि मुनि कहते हैं कि ज्ञान को आपको लेना है, अगर विज्ञान को समझना है तो सबसे पहले हम हमारी खुद की जो चेतना स्तर है उसको बढ़ाने की आवश्यकता बहुत ज्यादा है, ठीक है। आप एक नॉर्मल व्यक्ति को कोई चीज नहीं समझा सकते जब तक वो प्रिपेयर नहीं। इसलिए हम कहते हैं कि when student is ready teacher appears. जब विद्यार्थी तैयार होता है तभी उसको गुरु मिलते हैं। और अप्रोच क्या होता है वेदांत दर्शन में? श्रवणम मननम निदिध्यासनम, सुनना। जैसे मैंने कहा कि हम इको चैम्बर में जीते हैं, हम अपनी बारी का इंतजार करते हैं बोलने का, या हमारे दिमाग में कुछ कुछ चलता रहता है। तो अगर हमने ठीक से सुना ही नहीं है तो आप तो भूल जाओ कि आपको चीजें समझ में आएगी। तो सबसे बड़ा स्किल सेट है जो शुरुआती दौर में हमें चाहिए, वो है श्रवण और मनन। हम क्या अभी जैसे एग्जाम के लिए पढ़ते हैं, हमारा एजुकेशन सिस्टम क्या, पढ़ा और हमने एग्जाम दिया, हम कभी मनन नहीं करते उस पर, मेडिटेट, उसको बार बार सोचते नहीं है, समझते नहीं है। इसलिए हमारी जो वैज्ञानिक थिंकिंग है, साइंटिफिक टेम्परामेंट उतनी डेवलप नहीं हो पाती है, हम सिर्फ रटने वाले हो जाते हैं। और निधिध्यासन, आत्मसात कर देना, जीवन में आ जाना। जैसे भगवत गीता आपने पढ़ा, सुना, मनन किया और उसके अनुसार आपका व्यवहार अगर बदलने लगा तो वो निधिध्यासन हो गया, ठीक है, काइंड ऑफ वो आपके जीवन में उतर गया। ये सिर्फ वैचारिक तौर पर नहीं है, व्यवहार में आ गया, ठीक है। तो आप देखिए कि वेदांत दर्शन कह रहा है कि हमें चेतना के स्तर को बढ़ाना चाहिए। और शुरुआत में हमने बात की कि वर्ड्स का एक लिमिटेशन है, जो अपरा विद्या हमने की। फिर हमने कहा कि जो बातचीत होती है उसमें वाद होना चाहिए, हम तैयार होने चाहिए, हमें श्रद्धा और उत्साह होनी चाहिए। और वेदांत दर्शन हमें अप्रोच देता है यथा पिंडे तथा ब्रह्मांडे। आप दुनिया को समझना चाहते हैं, लोगों को समझना चाहते हैं, हर चीज ये क्यों हो रहा है, ये चीज क्यों हो रहा है, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। तो हमारे ऋषि मुनियों ने कहा है कि ब्रह्मांड में जो जो है वो वो पिंड में भी है, वो आप में भी है। तो पहले स्वयं को समझो, ब्रह्मांड शायद आपको समझ में आने लगे अगर आपने स्वयं को नहीं समझा है। तो ये जो अप्रोच है कि थोड़ा जो हम बहिर्मुखी थे इसको अंतर्मुखी कर दिए हमारे महर्षि ने कि पहले स्वयं को आप एनालाइज करो। तो यहाँ पर है वैशेषिक दर्शन, जिसमें छह पदार्थ होते हैं, उसमें से एक है द्रव्य। हम स्कूल में जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो द्रव्य को बेसिकली लिक्विड के रूप में पढ़ाया जाता है, बट दर्शन शास्त्र एग्जैक्टली द्रव्य मैटर सब्सटेंस काइंड ऑफ कहती है। लेकिन हम यहाँ पर देख रहे हैं वायु, तेजस, अग्नि मतलब अपस मतलब जल का अणु, पृथ्वी, जो पीरियोडिक टेबल में हाइड्रोजन से लेके हीलियम, लिथियम, बोरोन जो हम पढ़ते हैं, ये सारे जो एलिमेंट्स हैं, कार्बन, निकल, आयरन, कोबाल्ट, ये सब पृथ्वी हुआ जो अर्थ से हमें मिलता है। तो ये चार हो गए। और पांच क्या है? आकाश, दिक मतलब स्पेस, काल, टाइम, आत्मा और मन। अब देखिए वैशेषिक दर्शन क्लियरली इसको द्रव्य के रूप में डिफाइन कर रहा है, सब्सटेंस। और हम केमिस्ट्री में देखते हैं कि कोई चीज जब सब्सटेंस वर्ड हम यूज कर रहे हैं, मैटर वर्ड यूज कर रहे हैं, तो वो अपना रूप बदलती है। वो क्रिएट होना, डिस्ट्रॉय होने पर तो बात नहीं होता केमिस्ट्री में, बट हम कहते हैं रूप बदलती है। हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ मिलता है तो वाटर बनता है, और वाटर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की प्रॉपर्टी लूज कर चुका होता है। तो उसी तरह ये जो द्रव्य है वो ट्रांसफॉर्म हो सकते हैं, तो आत्मा को ये ट्रांसफॉर्म होने के रूप में बताना, देखिए मन को ये अलग से डिफाइन कर रहे हैं। और आकाश तत्व क्या है, अगर इसको हम समझने की कोशिश करें, जैसे आप ड्राइंग बना रहे हैं तो आप जो कला करनी चाहते हैं उसके लिए एक बोर्ड चाहिए, एक ब्लैंक पेपर चाहिए। अगर ब्लैंक पेपर नहीं होगा तो आप ड्राइंग भी नहीं बना सकते। तो सबस्ट्रैटम जो हम कहते हैं, तो ये जो अंतरिक्ष आपको दिख रहा है, इसको होने के लिए आकाश तत्व को होना आवश्यक है। और हमारे साइंस में, जो हमारा भारत का साइंस है और जो वेस्टर्न साइंस है, दोनों में एक बहुत फंडामेंटल डिफरेंस है कि जो मैटर है या जो एटम्स हैं वो अर्थ एलिमेंट्स को वो एटम्स मानते हैं, और हम अणु, वायु, अपस, तेजस, अग्नि जो हमने कहा, पृथ्वी, इन चारों को हम अणु कहते हैं। मतलब अपस मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि जल हो गया, अग्नि मतलब आग नहीं हो जाता है, ठीक है। जैसे जठराग्नि हम कहते हैं ना, पेट में जठराग्नि है, तो वहां पर आग तो नहीं लगा हुआ, लेकिन यही अग्नि तत्व है। तो हम ये कहते हैं कि हर तत्व में ये चारों तत्व हैं, जो भी जड़ आप देख रहे हैं, जो निर्जीव है, उसमें पृथ्वी तत्व भी है, जल भी है, अग्नि तत्व भी है और वायु तत्व भी है। तो आप देखिए भारत का जो अप्रोच है एलिमेंट्स को देखने का, वो अलग है, बहुत ही हद तक अलग है, ठीक है। और ये स्पेस और टाइम को भी द्रव्य कह रहा है, मतलब ट्रांसफॉर्म हो सकता है। तो हम आज के बहुत हाई लेवल के physics, quantum physics, relativistic mechanics, है ना, पार्टिकल फिजिक्स, उसमें क्या देख रहे हैं, स्पेस कर्ल होता है, टाइम डायलेशन होता है, टाइम स्लो हो सकता है, तेज हो सकता है, ठीक है। ये रूप बदल रहा है अपना। तो हमने वैशेषिक दर्शन में ऑलरेडी इसे द्रव्य के अंदर रखा, ठीक है। तो आप देखिए कि ये एग्जाम्पल मैं इसलिए रख रहा था क्योंकि हमारे दर्शन शास्त्र सिर्फ अध्यात्म की सीधे सीधे तौर पर मोक्ष की बात नहीं करते हैं, चारों पुरुषार्थ पे बात करते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ठीक है। और ये जो श्लोक है इसमें देखिए कि kind of Newton's law of motion दिखता है, और वैशेषिक, वैशेषिक दर्शन में कई ऐसे श्लोक हैं जो आपको मोशन, जो आपको आंख से दिखती है, पंच महाभूत, उसका एनालिसिस जो है वो होता है वैशेषिक दर्शन में, पंच महाभूत का। तो यहां पर इस, इसका जो अर्थ है वो है इन एब्सेंस ऑफ फोर्स, बल के अभाव में देयर इज नो मोशन, मतलब अपवर्ड मोशन, साइडवर्ड मोशन और मोशन इन जनरल। तो ये हम कहते हैं कार्य कारण सिद्धांत। अगर कुछ चीज हो रही है अपने आप नहीं हो सकती है, there should be a cause behind an effect. बिना फोर्स के मोशन नहीं हो सकती है। उसी तरह बिना कर्म के उसका फल नहीं मिलता है, ठीक है। तो ये जो कर्म और फल सिद्धांत है, ये कॉज एंड इफेक्ट ही है। तो ये हमारे साइक में, हमारे ऋषि मुनियों के साइक में ऑलरेडी थी कि कोई चीज अपने आप नहीं होती है। तो जैसे आज की साइंस है जो कहती है कि रैंडमनेस से यूनिवर्स का फॉर्मेशन हुआ, मतलब बिजली गिरी, अमीनो एसिड का फॉर्मेशन हुआ, प्रोटीन बना, अमीबा आई, जल के जीव आए, फिर रेप्टाइल्स आए, फिर चार पैर वाले जानवर हो गए, फिर दो पैर वाले जानवर, फिर मनुष्य। ये इवोल्यूशन को ऐसे बताते हैं, ठीक है, है ना। लेकिन हम कुछ और ढंग से इस चीज को देखते हैं, हम इसको आगे अभी देखते हैं सांख्य दर्शन के अनुसार, ठीक है। तो सांख्य दर्शन को अगर मैं जूम करूं तो यहां पर देखो आप, पुरुष तत्व है। पुरुष तत्व प्रकृति से मिलती है तो महत तत्व आता है, महत तत्व के बाद अहंकार और उससे सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण और फिर मनस, मन, पांच ज्ञानेन्द्रियां, पांच कर्मेंद्रियां, शब्द, रस, रूप, गंध, स्पर्श और अंत में पंचभूत, आकाश, वायु, तेजस, अपस, पृथ्वी। अब फंडामेंटल अप्रोच देखिए क्या डिफरेंस है। महत होता है बुद्धि तत्व, इंटेलिजेंस। तो भारतीय दर्शन शास्त्र ये कहता है कि इंटेलिजेंस, कॉस्मिक इंटेलिजेंस प्रकृति और पुरुष के मिलन के समय ही आ जाती है। और जो मटेरियल मैनिफेस्टेशन है, जो आपने फिजिकल फॉर्म देखा, पहाड़ों का, शरीर का, इन सब का जो मैनिफेस्टेशन है वो तमोगुण जड़ता से अंत में वो आता है। मतलब इंटेलिजेंस पहले आती है और फॉर्म लेना, सृष्टि में जो आप आंख से देख रहे हैं, जो ज्ञानेंद्रियां देख रही हैं, वो अंत में आ रही है। अब आप समझ सकते हैं कि प्रकृति में जिनका ब्रेन भी नहीं है वो सेल्फ ऑर्गेनाइज कैसे हो जाती है। एक बैक्टीरिया हो, अमीबा हो, पानी को ऐसे गिरना है, समुद्र को ऐसे होना है, कहीं ब्रेन नहीं है, लेकिन कुछ चीजें क्यों लगता है कि कोई बुद्धि का प्रयोग कर रहा है, ठीक है, है ना। तो ब्रेन का होना, जो हम अभी साइंस में कहते हैं कि जब जैसे हमारा ब्रेन है, हमारा ब्रेन है, उसके बाद इंटेलिजेंस डेवलप होता है। लेकिन पेट में जो गट बैक्टीरिया है उसकी भी एक इंटेलिजेंस है। आप सोचते नहीं है पेट को में खाना पचाने के लिए, तो इसकी एक अपनी सेल्फ ऑर्गेनाइजिंग टेंडेंसी है, खुद की इंटेलिजेंस है। और दर्शन शास्त्र भारत का कह रहा है कि महत्व तो बहुत पहले आता है। और ये जो अहंकार है, सीधे तौर पर अभी हम ईगो या जो हम कहते हैं कि रावण का बहुत अहंकार बढ़ गया था, अहंकार ये है इंडिविजुअलिटी, कोई चीज आप ही कर रहे हैं, इंडिविजुअलिटी होना, सृष्टि में सब कुछ अपने आप नहीं रहा, कुछ चीज आप ही कर रहे हैं, खुद का एहसास होना, डूअरशिप, ओनरशिप, ये होता है अहंकार। और इसी में जो फंसता है वो भूल किसको जाता है? महत तत्व को, प्रकृति तत्व को और पुरुष तत्व को, ठीक है। तो ये जो आप देखते हैं कि अहंकार को डिसॉल्व करने की बात आती है, ये तभी बात आती है तब आपका कॉस्मिक इंटेलिजेंस जो है एक्टिव होगा, क्योंकि आप अपने आप को अगर अहंकार में बांध के रखते हैं तो आपकी बुद्धि ओपन नहीं होगी, ठीक है।
तो अगर हम यहाँ पर प्रश्न करना चाहें कि क्या बुद्धि से सभी ज्ञान को जाना जा सकता है, अब ये बचपन से मुझे ये बात नहीं समझ में आती थी कि सिद्धार्थ जो हैं, जो गौतम बुद्ध बने, भगवान गौतम बुद्ध बने, पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं और या कई ऋषि मुनि तपस्या कर रहे हैं तो ज्ञान प्राप्ति होगी। ना कोई टीचर आया, ना कोई गुरु आए, है ना, ना कोई उन्होंने पुस्तक पढ़ी, ना कोई उन्होंने शास्त्र पढ़ा। तो ज्ञान मतलब ज्ञान है क्या, मतलब ज्ञान किस चीज का ज्ञान हुआ, ठीक है। तो ये आ, जो समझ थी दर्शन शास्त्र के बाद मेरी क्लियर हुई कि जो आप शब्दों से प्रकृति को, पर्यावरण को, सृष्टि को एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, दैट इज विज्ञान, ठीक है, जिसको आप शब्दों से बांध पाते हैं, लॉज से, थ्योरीज से, थ्योरम्स से। लेकिन जैसे शुरू में हमने कहा जो अपराविद्या है या पराविद्या है, उसके लिए आपको बुद्धि से परे जाना पड़ता है, क्योंकि बुद्धि प्रत्यक्ष प्रमाण और अनुमान प्रमाण का प्रयोग करेगी। अब अगर आपने प्रत्यक्ष देखा ही नहीं है, आप अगर क्लास वन से नाइन तक अगर आप नहीं पढ़ो, टेन की चीज आप क्लास टेन की चीज नहीं समझ में आएगी। कितने भी आप ब्रिलियंट हो, एटलीस्ट बीच के चार पांच क्लास आपको करने पड़ते हैं। तो आप कहते हैं, हम कहते हैं उसको कि कॉग्निटिव स्किल सेट आप में होती है। प्रत्यक्ष प्रमाण से धीरे धीरे अनुमान प्रमाण बनता है और फिर बुद्धि विकसित होती है, तब आप चीजों को समझते हैं। तो बुद्धि उन्हीं चीजों को समझ सकता है जिसको उसने देखा है, जिसका वो प्रत्यक्ष कर सकता है, जिसका वो अनुमान लगा सकता है। और जो बुद्धि से परे है, जैसे अभी हमने देखा पुरुष और प्रकृति है, तो बुद्धि उसको नहीं समझ सकता है। तो अब हमारे पास उपाय क्या है? तो यहाँ पर एक पैराडॉक्स है कि अब बुद्धि ही ब्रिज है, मतलब बुद्धि के इस तरफ अहंकार था, बुद्धि के उस तरफ पुरुष और प्रकृति है। तो सांख्य दर्शन जिसने पूरे एवोल्यूशन को समझाया कि सृष्टि का निर्माण कैसे हुआ है, उससे हम चले जाते हैं योग में। तो सांख्य और योग को हम एक साथ कहते हैं, वैशेषिक और न्याय को हम एक साथ अध्ययन करते हैं। और योग जो आज हम देखते हैं, जैसे हम आसन करते हैं, प्राणायाम करते हैं, कपालभाति करते हैं, तो ये हठ योग है, मतलब बेसिकली कपालभाति हठ योग में आता है। पतंजलि ने जो योग दिया था वो शरीर को स्वस्थ करने के लिए या मन को ठीक करने के लिए सिर्फ नहीं है। जैसे नदी से, नदी में हम डैम बनाकर बिजली पैदा कर सकते हैं, लेकिन नदी का पर्पस बिजली पैदा करना सिर्फ नहीं है। तो योग में जो एग्जैक्ट डेफिनेशन आता है, योग चित्त वृत्ति निरोधा, चित्त की सारी वृत्तियों का रुक जाना। अब चित्त क्या है? बुद्धि, मन, अहंकार, इन तीनों को जब आप कॉम्बिनेशन में एक साथ जब समझने की कोशिश करते हैं, उसको कहते हैं चित्त। आपका मन भी और बुद्धि भी। अब देखिए मन और बुद्धि दोनों अलग चीज है, ठीक है।
ये भी बहुत क्लियरली डिफाइंड है यहाँ पर। तो मन, बुद्धि और अहंकार, इन तीनों को हम कहते हैं चित्त। तो उसका जो डिस्टर्बेंस है, वो जो इधर उधर भटक रहा है, है ना, जो चीजें ज्ञानेंद्रियों से वो देखता है, जो समाज में देखता है, वो उसके संस्कार बनते हैं, उसके एक्सपीरियंस में आ जाते हैं। तो हम किसी भी नॉलेज को एक प्रेजुडिस और बायस्ड फॉर्म में ही लेते हैं। हम शुद्ध रूप से किसी भी ज्ञान विज्ञान को नहीं ले सकते हैं जब तक हम शांत नहीं है, हमारी वृत्तियाँ कंट्रोल में नहीं आई है। तो योग क्या करता है कि उन्हीं वृत्तियों को हमारे वश में करने के लिए आगे बढ़ता है। और अष्टांग मार्ग जो होता है, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि। और देखिए प्राणायाम चौथे नंबर पर है। तो एक, हम एग्जैक्टली कहीं से ट्रेनिंग लेकर आए और तीन महीने बाद प्रैक्टिस किया, फिर छूट गया हमारा, एक साल से हम कर ही नहीं रहे योग, बहुत अच्छा ट्रेनिंग हमने लिया था। तो बहुत लोगों को लगता है कि व्यवहार में क्यों नहीं आ पा रहा है, क्यों? क्योंकि आप पे आसन की क्षमता नहीं है, मतलब एक घंटा बैठने की क्षमता नहीं है, बैठ नहीं पाते हैं लोग, ऐसा भी है। और यम नियम नहीं किया है, जो सेल्फ डिसिप्लिन हम बात करते हैं कि संतोष होना चाहिए, स्वाध्याय होना चाहिए। अब योग के बारे में हमने कभी पढ़ा जाना नहीं है कि योग का अल्टीमेट पर्पस क्या है। अगर योग के प्रति हमारी श्रद्धा बढ़ेगी तो उत्साह आएगा, है ना। तो योग में सिर्फ दो से तीन श्लोक जो हैं, जो एक सौ पंचानवे सूत्र हम कहते हैं, सूक्त कहते हैं, उसमें दो से तीन सूक्त ही अनुलोम विलोम या जो हम पूरक रेचक कुंभक पे जो हम बात कर रहे हैं, बाकी सभी सांख्य को ही आगे कैरी फॉरवर्ड कर रहा है। हम खुद को अपने को समझने की प्रक्रिया में हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो बुद्धि से, क्योंकि अगर हम समझ नहीं पा रहे हैं ज्ञान को, तो हम बुद्धि को न्यूट्रलाइज करने की कोशिश करते हैं। तो आप देखेंगे जो कई संत महात्मा है वो क्या कर लेते हैं, वैराग्य क्यों ले लेते हैं, क्यों चले गए जंगल में? क्योंकि संसार में रहेंगे तो ज्ञानेंद्रियाँ चीजें देखेंगी, फिर उनकी नए संस्कार बनेंगे, नए एक्सपीरियंस होंगे, फिर वो शायद शांत नहीं हो पाए। कई समस्याएँ जीवन में या प्रकृति में लगता है कि ये चीज गलत हो रही है, ऐसा नहीं होना चाहिए, गौ हत्या हो रही है, ये नहीं होना चाहिए, मन विचलित हो जाता है। तो एक प्रोसेस वैराग्य क्यों आता है या जंगलों में जाना, क्योंकि चित्त की वृत्ति पे अगर आपका जो हम बात करते हैं निरोध नहीं हुआ है, तो आप अल्टीमेट ट्रूथ के ऊपर नहीं जा पाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि आज का जो सब टॉपिक था उसमें हमने कहा था कि क्या भारत ने सिर्फ शून्य दिया है, भारत ने सिर्फ शून्य दिया है। तो यहाँ पर जो श्लोक है, जो अगर हम बात करें कि केवी शर्मा जी का जो युक्ति दीपिका पब्लिश हुई थी उसमें आ, इसका जो अर्थ निकल कर आता है, ठीक है, जब ये वीडियो यूट्यूब पर लॉन्च होगी तो आप इसको पॉज करके देख सकते हैं कि स्क्रीन पर क्या है। इसको पूरा पूरा अगर ट्रांसलेट करें तो एंड में ये बन जाता है, ठीक है, इनफाइनाइट सीरीज साइन थीटा। आप देखो, अब भारत ने अगर इनफाइनाइट सीरीज की मतलब उसको अगर समझ रही है हमारे गणितज्ञों को, तो कैलकुलस की समझ रही होगी, ठीक है। परिवर्तन को समझना, चेंज, रेट ऑफ चेंज और उसके रेट ऑफ चेंज को समझना, चेंज को ही समझना, ये कैलकुलस में आता है। और उसका बहुत ही, अ, व्यवहारिक पार्ट है इन्फिनिट सीरीज। और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो हम कहते हैं कि IC engine, internal combustion engine से शुरुआत होती है, तो फिजिक्स होना उसके बैकग्राउंड में जरूर है, जरूरी है। साइंस इंजीनियरिंग के पीछे होती है और साइंस के पीछे मैथ्स होता है। और मैथ्स में अगर कैलकुलस नहीं थी तो हाई लेवल की इंजीनियरिंग नहीं हो सकती थी, ठीक है। तो अगर भारत में इन्फिनिट सीरीज का नॉलेज है, इसका मतलब हमारा मैथमेटिक्स बहुत अच्छे से वेल स्ट्रक्चर्ड मैनर में डेवलप था, ठीक है। और ये बात इसलिए मैं नहीं बता रहा हूं कि भारत इतना महान था, हमें सम्मान करना चाहिए, भारत को विश्व गुरु बनना चाहिए। मैं ये कह रहा हूं कि हमारा भी एक ज्ञान विज्ञान है और हम उस सेल्फ कॉन्फिडेंस को लूज कर चुके हैं कि हम भी कुछ नया सृजन कर सकते हैं। मैंने वैशेषिक दर्शन या वेदांत दर्शन इसलिए बताया, जैसे कॉस्मिक इंटेलिजेंस की बात होती है तो अभी हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को समझने की कोशिश करते हैं। तो अगर हमने इंटेलिजेंस को ही नहीं समझा है तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हम कैसे समझे? तो ये जो दर्शन है, ये जो हम आज बात कर रहे हैं, ये आपको शायद एक फ्रेश पर्सपेक्टिव दे। और भारत एग्जैक्टली उसने क्या किया है ज्ञान विज्ञान के डेवलपमेंट में, वो हमें मालूम होना चाहिए। तो अगेन जो पतंजलि योग सूत्र में आ, मुझे एक आ, फिर से सूक्त मिलता है, परि, परिणाम त्रय संयमाद अतीत अनागत ज्ञानम। ये जो परिणाम शब्द है ना, ये हिंदी में रिजल्ट हम कहते हैं, रिजल्ट, व्हाट इज द परिणाम, क्या रिजल्ट है। यहां पर ये प्रयोग हुआ है बदलाव, चेंज के रूप में। तो एक शब्द यहां पर आ रहा है संयम, again it is not patience. संयम होता है योग का, अष्टांग योग का जो अंतिम तीन है, धारणा, ध्यान और समाधि। धारणा मतलब अर्जुन जो है, जो चिड़िया की आंख को देख रहे हैं, जब तीर के निशाना को लगा रहे थे तो पेड़ नहीं दिखाई दे रहे थे उनको, चिड़िया की बस आंख दिखाई दे रही थी, उसको कहते हैं धारणा, फोकस्ड, वन पॉइंटेडनेस फोकस। इसी फोकस को जब आप प्रोलोंग करते हैं, चार घंटे, पांच घंटे, चार दिन, चार महीने, चार साल अगर कर दिया जाए, दैट इज कॉल्ड ध्यान। ध्यान दो मिनट एक मिनट को हम धारणा ही कहते हैं, ठीक है, ध्यान वो नहीं है। और इस दोनों के बाद होती है समाधि, ठीक है। तो अगेन समाधि मतलब ये नहीं कि जो मृत्यु को हम प्राप्त कर लेते हैं, जो शरीर की हम समाधि पर गए थे, उनकी समाधि पर गए थे, ये कुछ है संस्कृत। हमने शुरुआत में ही बात की कि ये पॉइंटर की तरह एक शब्द के कई मीनिंग होते हैं, उसका अर्थ तभी निकल कर आता है जब उसका कंटेक्स्ट मालूम होता है कि प्रयोग कहाँ हो रहा है। इसलिए जो फॉरेन हमारे जो ट्रांसलेटर्स थे उन्होंने बहुत गलित, गन, गलत ढंग से पुराण और वेदों का ट्रांसलेट किया है और वही चीजें प्रचलित हो गई हैं, ठीक है। तो संयम करना, धारणा, ध्यान, समाधि अगर आपने कर लिया बदलाव पर, किसके बदलाव पर?
व्यक्ति के संस्कार के बदलाव में, या पत्थर या चंद्रमा या सूर्य, अगर आपने चेंज को एनालाइज कर लिया अपने हाईएस्ट अवेयरनेस लेवल से, तो आप उसके अतीत, पास्ट, अनागत जो आया नहीं है उसका भी ज्ञान हो जाता है। अब ये सिद्धि के रूप में लग रहा है, ये सुपर नेचुरल पावर लग रहा है, लेकिन आप देखिए कि आज हम प्रिडिक्ट कैसे करते हैं। हम कहते हैं डेटा पॉइंट्स होने चाहिए, डेटा से हम ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ को हम पैटर्न एनालाइज करते हैं कि ग्राफ किस तरफ बढ़ रहा है, ठीक है, और फिर हम प्रिडिक्ट करते हैं कि ये चीज होने वाला है। तो भविष्यवाणी जब डेटा बेस्ड आप करते हैं तो वो जस्ट भविष्यवाणी नहीं होती, फॉरकास्ट वर्ड हम यूज करते हैं कि बहुत एनालाइज करके उसको फॉरकास्ट किया गया। तो उसी तरह हमारे जो ऋषि मुनि हैं, ये उनको ज्ञान कैसे हो रहा है, इस सूक्त को देखकर मुझे इतना शानदार अनुभव हुआ कि ये प्योर कैलकुलस है कि किसी भी एक, जैसे अगर मैं घड़े को देखूं तो कोई भी सामान्य व्यक्ति बता सकता है कि इसका अतीत मिट्टी था और ये बाद में मिट्टी बन जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम बदलाव को उसको देख लेते हैं। क्या बदलाव देखते हैं कि घड़ा थोड़ा खराब होता है, वो झड़ने लगता है, मिट्टी उखड़ने लगती है, और हमें पता होता है कि अंत में इसे मिट्टी में मिल जाना है। तो ये जो है सूक्ष्म स्तर की बात नहीं हुई, ये हम आंखों से देख सकते हैं। तो कई ऐसी चीजें हैं जो सूक्ष्म स्तर पे जो बदलाव हम समझ नहीं पाते हैं, जान नहीं पाते हैं, जो भी उस बदलाव को जान लेता है और समझ लेता है वो बहुत अच्छा प्रेडिक्ट करने लग जाता है। और संस्कार, अब ये जो वर्ड है संस्कार, जो चित्त वर्ड हमने शुरुआत में यूज किया था ना, मन, बुद्धि और अहंकार का जो कॉम्बिनेशन है चित्त, उसमें संस्कार होते हैं। उसमें पूर्व जन्म के कार्मिक बैगेज या इस जन्म के कार्मिक बैगेज, जो आप कर्म कर रहे हैं उसका एक कलेक्शन जमा होते जा रहा है। क्योंकि आपने कोई चीज किया होगा तो उसके पहले एक इच्छा आई होगी कि ये चीज मुझे करना चाहिए, तो ये हमारी सबकॉन्शियस माइंड कहो या कहीं एक स्टोरेज में जाती है सूक्ष्म स्तर पे, और वही हमारा संस्कार बनती है। देखिए बच्चों को हम संस्कार क्यों देते हैं कि जबरदस्ती पहले हम डिसिप्लिन में सिखाते हैं, अनुशासन में रहना, उसको ये नहीं बताते हैं कि क्यों करना है, कैसे करना है, और धीरे धीरे जब उसका बिहेवियर वैसा हो जाता है, जैसे हमने चार बजे सुबह उठने का अगर उसे आदत बना दिया तो स्वयं ही अपने आप पढ़ने लग जाता है आगे जाके, तो वही उसका बिहेवियर बनने लग जाता है। तो अगर आपने संयम मतलब धारणा, ध्यान, समाधि संस्कार पे कर लिया, या समझ लो स्वयं के संस्कार पर कर लिया, तो आप अपने पूर्व जन्म को जान जाते हैं। अब ये आप देखो कि कितने साइंटिफिक ढंग से उन्होंने इन सिद्धियों को समझाया है पतंजलि योग सूत्र में। तो सिर्फ मेंटल हेल्थ, डिप्रेशन, शारीरिक हेल्थ के लिए योग नहीं है, योग एक बहुत बड़े डायमेंशन को ओपन करता है, अवेयरनेस लेवल की डायमेंशन को। सांख्य एक दर्शन है, वैशेषिक एक दर्शन है, वेदांत एक दर्शन है, लेकिन प्रैक्टिस में एग्जैक्टली आपको कैपेबल कौन बनाएगा? योग। वो हठ योग हो सकता है, वो पतंजलि का योग हो सकता है। और वर्तमान में ना इंद्रियां काम करती है, आपकी सेंस ऑर्गन जो अभी घटित हो रहा है वो इंद्रियां ही बता सकती है। मन ही त्रिकालदर्शी होता है। जो आप परेशान रहता है ना कि भविष्य में क्या होगा, पास्ट में ऐसा हुआ था, तो ये जो मन है ये शिफ्ट करता है पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर में। तो योग से इस मन को कंट्रोल किया जा सकता है। और हमने वैशेषिक में देखा कि बुद्धि बहुत पहले आ गई है, मन बहुत बाद में आया। इसका मतलब मन को बुद्धि कंट्रोल कर सकती है, ठीक है। तो हम जो संगीत गाते थे, जो गीत गाते थे, उसका मीनिंग शायद कंटेम्पलेट नहीं कर पाते थे कि हमको मन की शक्ति देना, मन विजय करें, दूसरों की जय से पहले खुद को जय करें। तो हमारे ऋषि मुनि कह रहे हैं कि आपको अगर लीडर बनना है, विश्व विजयी बनना हो या अपने विषय पर विजय प्राप्त करना हो, स्वयं पर विजय प्राप्त करना आवश्यक है। और ये जो दर्शन शास्त्र बहुत कठिन प्रश्नों को लेकर आता है कि मैं कौन हूं और ये सृष्टि क्या है। तो इस प्रश्न के उत्तर को आप प्राप्त करें या ना करें, उसके जो अप्रोच है उसको जरूर आप अपनाएं। जो श्रवणम मननम निधिध्यासन, जो वाद हमने कहा, जो हमने कहा श्रद्धा वीर्य स्मृति, जो हमने कहा प्रत्यक्ष को, अनुमान को, योग करना, योग को एग्जैक्टली प्रैक्टिस करना, है ना। और मन अगेन एक सब्सटेंस है, ये ट्रांसफॉर्म हो सकता है। तो जिधर आपकी मन लगेगा, आप जहां समय बिताएंगे, जिन चीजों को पढ़ेंगे, स्वाध्याय करेंगे जहां भी, वैसा मन आप क्रिएट कर सकते हैं, अपने इच्छा शक्ति और संकल्प शक्ति बढ़ा सकते हैं। एक बार एक विचार आ रहा था मेरे मन में कि चाणक्य जो है, जो धनानंद को कहते हैं कि मैं तुम्हारा वंश का नाश करूंगा और भारत का राष्ट्र निर्माण करूंगा। तो ये ना टैलेंट पे, अपने नॉलेज पे आप इतना बड़ा कार्य नहीं कर सकते, मेहनत से इतना बड़ा कार्य नहीं होता है। उसको कहते हैं संकल्प शक्ति। बहुत बड़ी संकल्प शक्ति चाहिए, और वो तभी संभव है जब आपने अपने को, अपने को, अपने मन को, अपनी ज्ञानेंद्रियों को अपने वश में किया है। तो आप रामायण पढ़ोगे या अर्थशास्त्र पढ़ोगे, उसमें जो सबसे बड़ा क्राइटेरिया है राजा बनने का या मंत्री बनने का, वो सबसे पहला क्राइटेरिया है जितेंद्रिया। जिसकी इंद्रियां जिसके वश में नहीं है वो महान लीडर नहीं बन सकता है, ठीक है। और प्रज्ञानम ब्रह्म, अगर हम कहें जो वेदांत दर्शन में अगर हम जाएं तो चार महावाक्य होते हैं जो हमारे वेद से निकल कर आते हैं। तो ऋग्वेद से आता है प्रज्ञानम ब्रह्म, ज्ञान ही ब्रह्म है, ठीक है। जैसे कि अगर कुछ ऐसा घटित हो जाए कि हम सभी मनुष्य का नाश हो जाए, प्रलय आ जाए, हम सभी ये युग का अंत हो जाए, तो ये जो नॉलेज है, ये जो हमने हवाई जहाज बनाया है, ये जो हमने फोन बनाया है, कंप्यूटर बनाया है, ये नॉलेज चला जाएगा कि नहीं चला जाएगा? तो हम कहेंगे कि जो हमारी सृष्टि है वो व्यक्त से अव्यक्त हो जाएगी, इवोल्यूशन से इनवॉल्यूट हो जाएगा।
सृष्टि अपने आप को अंदर समेट ली है। जैसे जब हम सोते हैं तो हम अपने आप को समेट लेते हैं, जब उठते हैं तभी हमारा अवेयरनेस लेवल बढ़ता है। तो उसी प्रकार, उसी प्रकार ये जो पुरुष तत्व है, ये चेतना है, शुद्ध चेतना है। तो ये शक्ति के सहारे, प्रकृति के सहारे अपने आप को व्यक्त करती है। तो सृष्टि का जो निर्माण है या जो हमारी क्यूरियोसिटी है चीजों को जानने की, चीजों को ढूँढने की, ये ब्रह्म की ही क्यूरियोसिटी है, क्योंकि ब्रह्म चेतना को, स्वयं को ज्यादा जानना चाहता है प्रकृति के सहारे। हम वेदांत दर्शन में दृष्टा और दृश्य का कंसेप्ट देते हैं, एक्सपीरियंस और एक्सपीरियंसर। अगर आपके सामने सीनरी नहीं है, आपकी आँख अगर ठीक है लेकिन आपको कुछ दिखे ही ना, तो आपको लगेगा कि आप अंधे हैं। ठीक है, आपको कुछ अगर दिखे ही ना, ऐसा कुछ हो जाए, ऐसी व्यवस्था अगर आपके साथ कर दी जाए तो आपको लगेगा कि आप अंधे हैं। तो एक्सपीरियंस का होना बहुत जरूरी है, तभी हमको भी पता चलता है कि हम चेतना स्वरूप हैं। ठीक है, तो ज्ञान ही ब्रह्म है। और जो भारत शब्द का अर्थ रहा है, भारत शब्द है लैंड ऑफ सीकर्स, जो ज्ञान के प्रति बहुत ही इच्छुक हैं, भूखे हैं, वही धरती भारत है। तो अल-बरूनी ने जो कहा था जब भारत की कई वर्ष पहले, 700-800 साल पहले, जो उसने सबसे बड़ा कंक्लूजन दिया था कि तीन चीजें भारत में जो है ना, एक व्यक्ति है वो मतलब कॉम जनरली लोग सच बोलते हैं, लोग मरने से नहीं डरते हैं, और लोग ज्ञान पर बहुत ही ज्यादा गर्व करते हैं और बहुत उसको वैल्यू देते हैं। अब आज आप देखेंगे कि आज की जो परिस्थिति है, सच कितना बोलते हैं उसमें एक गड़बड़ी है, मरने से ऑफ कोर्स बहुत डर हो गया है, और ज्ञान की जब भी बात होती है तो हम एक इन जनरल सेंस कर देते हैं कि ज्यादा ज्ञान की बात मत करो, व्यवहारिकता पर जाओ, प्रैक्टिस, मुझे प्रैग्मेटिक, मुझे जो चीज दिखती है वही चीज समझ में आती है। तो हमने शुरुआत में देखा कि वो सिर्फ प्रत्यक्ष प्रमाण है। तो यू ओनली लिव वंस, अगर आपने एक्सप्लोर नहीं किया है, आप पेरिस नहीं गए, आप अफ्रीका नहीं गए, इसका मतलब ये नहीं कि वो एग्जिस्ट नहीं करती है ना। तो ये जो आप देख रहे हैं ये थाईलैंड का इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो बैंकॉक में है, तो वहां पर समुद्र मंथन का पोर्ट्रायल है। तो अगर दर्शन शास्त्र से होकर अगर आप आएंगे तो पुराण को आप वापस से दूसरे पर्सपेक्टिव से आप देखते हैं। इस मंदार पर्वत को भगवान विष्णु ने कूर्म अवतार, कछुए के रूप में संभाला था। और कछुआ क्या होता है, कुछ भी समस्या देखता है बाहर, तुरंत अपने ऑर्गन्स को, अपने पैर हाथ को अंदर खींच लेता है, अपने शेल में तुरंत आ जाता है। इसको हम कहते हैं प्रत्याहार। अपने ज्ञानेंद्रियों को समेट लेना, अपने आप तुरंत रिएक्ट नहीं करना, बाद में सोच समझकर रिस्पॉन्ड करना, तो वो होता है प्रत्याहार। वो कब आता है? जब आप प्राणायाम कर लिए, प्राण के आयाम को जब आप समझ लेते हैं। और वो कब आता है? जब आपने आसन किया। और वो कब आता है? जब आपने यम नियम का पालन किया। और इसके ऊपर है मंदार पर्वत, जो है दृढ़ निश्चय, जो है तपस्या, कि आपको कोई चीज अनईजीनेस लग रही है, आपको योग करने में थोड़ी अनईजीनेस लगी शुरुआत में, लेकिन आपने उसको कैरी फॉरवर्ड किया एक साल दो साल। तो ये जो कन्विक्शन है, रेजोल्यूशन जो हम कहते हैं न्यू ईयर में जो लेते हैं, तो ये कन्विक्शन है, ये दृढ़ निश्चय, ये है मंदार पर्वत।
और ये जो आप देख रहे हैं दानव और दैत्य, ये सत्व रज तन तमोगुण का जो है आप कॉम्बिनेशन में अगर लेके सात्विकता अगर बहुत अधिक है तो वो देव प्रकृति है, और तामसिकता और राजसिक गुण बहुत ज्यादा है तो दैत्य प्रकृति है। दोनों की आवश्यकता है। दृढ़ निश्चय को हम वासुकी नाथ, वासुकी सर्प से देख रहे हैं, चर्निंग करते हुए, मंथन करते हुए। और जिन्हें जानकारी होगी पतंजलि को वासुकी सर्प का ही अवतार माना जाता है। मतलब योग के माध्यम से आपने दृढ़ निश्चय को बांधा है और शुरुआत में जहर निकल कर आ रहा है। तो जो मैंने बात की कि जो जहर निकल कर आया, तो शिव तत्व जो है वही संभाल सकता है उस जहर को। तो चेतना का स्तर अगर आपने नहीं बढ़ाया है, आप जानवर ही बने हुए हैं, मूलाधार पर ही हैं, तो आपसे जहर नहीं संभलेगा, ठीक है। और उसमें शक्ति का सहारा है, पार्वती माँ का सहारा मिला था तभी शिव तत्व भी जो है उस जहर को लेता है। और उसके बाद चौदह उपहार आते हैं। और सभी को यह जानकारी होगी कि उपहार क्या क्या थे जो कामधेनु गाय थी या लक्ष्मी माता थी। तो आप अगर उसको कैटेगराइज करेंगे तो वो धर्म निकलेगा, अर्थ निकलेगा, काम निकलेगा, और अंत में जो अमृत है वो मोक्ष निकलेगा। तो भारत को क्या अभी आवश्यकता है, जो मुझे लगी कि जो चेतना का स्तर है वो गिरा हुआ है। क्यों? हम डिबेट भी करते हैं कि भारत के साथ ये समस्या है तो आपस में लड़ जाते हैं पहले, मतलब न्याय दर्शन की कमी है। हम चीजों को आयुर्वेद हो या कई भारत की ज्ञान विज्ञान की पद्धति उसको ऐसे प्रेजेंट करते हैं कि सामने वाले को हंसी आ जाती है, जैसे गौमूत्र या गोबर को लेके होती है। तो मतलब वैशेषिक दर्शन की समझ नहीं है। अगर हमें जो साइंटिफिक टेम्परामेंट है वो वहां से आएगी। और हम मन को कैसे वश में करें ये हमको मालूम ही नहीं है कि इसको कंट्रोल कौन करता है। इसको कंट्रोल या तो गुण से हम कर सकते हैं, तो हम कहते हैं कि ऋतुचर्या दिनचर्या से करनी चाहिए। तो ये पूरी हायरार्की कौन समझाता है? सांख्य दर्शन। और सहायता कौन करेगा? योग दर्शन। और अगर हमें सेटिस्फैक्शन चाहिए, जो हम कहते हैं सच्चित आनंद को प्राप्त करने का जो हम बात करते हैं, वो अल्टीमेट नॉलेज फिर वेदांत देता है। लेकिन सीधे सीधे तौर पर वहां जाएंगे तो हमें लगेगा कि इंफॉर्मेशन तो मिल गई बट मजा नहीं आया, मतलब मननम नहीं हुआ, निदिध्यासन नहीं हुआ। और जो मीमांसा दर्शन है वो है धर्म जिज्ञासा, जो हम प्रैक्टिस करते हैं। सिर्फ विचारों के तौर पर आप आदत नहीं बना सकते। आप अगर कुछ एक्शंस लेते हैं, आप कुछ एक्शंस लेते हैं, तो ये जो ट्रेडिशंस बनाए गए थे इन्हीं विचारों को प्रिजर्व करने के लिए बनाए गए थे। जो कथा हमने देखी अभी समुद्र मंथन की, इसने देखिए कई दर्शन शास्त्र को अपने अंदर समेटे हुए। तो अगर ये कहानी नहीं होगी तो हम कैसे कॉन्टेम्पलेट करेंगे कि उसका मीनिंग क्या है? पहले शब्द को तो जान ले। तो हमें फ्रेमवर्क ही नहीं मालूम है कि हम अपनी बातों को साइंटिफिक टेम्परामेंट में वैज्ञानिक तौर पर कैसे रखें। तो ये दर्शन शास्त्र हमें वो दर्शन देता है कि वापस से अगर आप भगवत गीता भी पढ़ेंगे दर्शन शास्त्र के बाद, तब शायद भगवत गीता आपको बहुत अच्छे ढंग से समझ में आएगी। तो धन्यवाद।
क्या भाषा, भूषा, कृषि या अपने ज्ञान विज्ञान को छोड़कर हम विश्वगुरु बनने की कल्पना भी कर सकते हैं क्या? ये प्रश्न था। तो जैसा मैंने कहा कि सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, हमारी अपनी जो भी प्राचीन ज्ञान विज्ञान है उसमें क्या रेलेवेंट है, क्या आज भी हम अप्लाई कर सकते हैं, उनको ढूंढना है और उसको वापस से रिस्ट्रक्चर करना है। जो उपनिषद हमारे हैं, शायद हो तो आज के समय का उपनिषद लिखा जाए जो आज के लिए रेलेवेंट हो, शायद अर्थशास्त्र के जो चाणक्य नीति है उसको अभी के परिप्रेक्ष्य में अगर हम कुछ समझ सकते हैं तो कॉपी जब तक हम करते रहेंगे तो फॉलोअर बनेंगे, और हमें कॉपी उन्हीं चीजों को करना है जो हमें लगे कि ये चीजें बहुत ओरिजिनल है और प्योर है, ये भारत की चीजें रीपैकेज होके नहीं आ रही है, ठीक है।
तो मैं बस यही पूछना चाहती हूँ कि शुरुआत कैसे करें। तो अभी अगर दर्शन भी समझने हैं तो अभी तो एक काफी ट्रेंड चल रहा है कि सबको वेद पढ़ने हैं, सबको भगवत गीता से शुरुआत करनी है। तो अगर दर्शन को पढ़ने की शुरुआत करें तो कैसे करें, इसमें आगे कैसे बढ़ा जाए?
ओके, तो स्वाध्याय से आप प्रारंभ नहीं कर सकते हैं। योग को आप प्रैक्टिस में करिए, ठीक है, योग आप प्रैक्टिस में करिए, अपने आप को पहले अनुशासन में लाना सीखिए, पहला तो ये पर्सपेक्टिव होगा। अपने लाइफस्टाइल को, जो हमारी ऋतुचर्या है, दिनचर्या है, तो अथ योग अनुशासनम हम कहते हैं, पहले अनुशासन में आप आ जाइए और किसी गुरु से आप सुनिए। जैसे मेरा भी ये दर्शन शास्त्र ये सेल्फ स्टडी से मैंने नहीं लिया है। जो आर्ष न्यास है, जो हम बोलते हैं बहुत प्राचीन गुरुकुल है, आर्य समाज का में एक परंपरा रही है, उसमें सत्यजीत आर्य जी का पूरा का पूरा दर्शन शास्त्र पर है, पूरा व्याख्या है उनका, तो उनको मैंने सुना। लेकिन आप देखो इसमें कई वोकैबुलरी है, जैसे एक वर्ड आएगा अभ्युदय, फिर आएगा निश्रेयस। अब ये हमने हिंदी में सुना ही नहीं है, इंग्लिश में भी नहीं, तो हमारी ना वोकैबुलरी अभी बहुत छोटी है, मतलब ऐसा होता है शुरुआती दौर में। तो आप हर चीज ट्राई करते हो, भगवत गीता का कुछ यहाँ से सुना, फिर कहीं और से सुना, तो टुकड़ों में धीरे धीरे वोकैबुलरी आती है। बट जो गुरु हैं उनको अगर आप सुनते हैं तो ज्यादा बेहतर है। और एच एस सिन्हा जी सबसे ज्यादा मुझे लर्नेड लगे जो एकेडमिक एंगल से आते हैं। कि एक, एक होते हैं गुरु जो ज्ञान की ओर ले जाते हैं, और जो एकेडमिशियन है वो क्या करते हैं, पोस्टमार्टम ज्यादा करते हैं। जैसे बुद्धिस्ट स्कॉलर जो होंगे वो बौद्ध दर्शन को बहुत अच्छे से समझ में आएगा, लेकिन वो निर्वाण के लिए इंस्पायर नहीं होंगे, <laughs> ठीक है, मतलब है ना, तो या अहंकार उनका शायद नहीं विलुप्त होगा, उनमें राग और द्वेष रह ही जाएगा, कुछ ना कुछ अटैचमेंट होगा। तो उसी तरह एक एकेडमिक एंगल होता है कि हम चीजों को एक एक टुकड़े में तोड़ तोड़ के समझना चाहें तो एच एस सिन्हा जी उसमें बहुत बड़े एक्सपर्ट है, 94 की उनकी एज, एज है, ठीक है। और जो मैंने आपको ज्ञान के स्तर पर बात की कि सत्यजीत आर्य जी को जैसे मैंने सुना, तो आपको एक गुरु को आपको चुनना है सबसे पहले। और मैं तो पॉडकास्ट, जैसे मैंने कहा वैदिक यौगिक नाम की पॉडकास्ट है Spotify चैनल पे, स्पेलिंग जो होगा वो V A I D I C and without space Y O G I C. तो ये पॉडकास्ट में मैंने क्या किया है, जैसे आज आपको अगर लगा है कि बहुत सरल भाषा में हुई है, यही मेरा लक्ष्य भी था। जैसा मैंने कहा दर्शन शास्त्र में बताने नहीं आया हूं, क्योंकि उसके लिए मैं सही ऑथोरिटी नहीं हूं, मुझे कहनी भी नहीं चाहिए। मैं गुरु शिष्य परंपरा से अगर नहीं आता हूं तो मैं उसका ज्ञान नहीं बांट सकता हूं। लेकिन मैंने जिज्ञासा, मैंने एक जो क्यूरियोसिटी कि अच्छा दर्शन शास्त्र में ये ये भी है, तो हमें एक आकांक्षा हुई कि मुझे भी पढ़ना चाहिए वो, वो उसी के लिए मैंने ये मतलब टॉक पे बात की, बस यही है मेरा आधार।
नमस्कार। अ, मैंने आपका अ, वृक्षायुर्वेद के टॉक भी मैंने सुना है आपका।
नमस्कार।
और सर अ, आज का एक मेरा प्रश्न है, मतलब दोनों दिन से ही मेरा एक प्रश्न है।
Okay okay okay
अ, वह है कि आज के समय में मैंने आप देखा कि आपने बताया कि अ, कार्य कारण एक सिद्धांत आपने बताया अ, और आपने वो रिलेट किया न्यूटन की सेकेंड लॉ से। अ, पर सर मुझे लगता है कि वो शायद वो प्रिंसिपल ऑफ कॉजलिटी है, वो उससे थोड़ा ज्यादा महत्व रखता है, मतलब समानता रखता है। तो इसमें आपका क्या विचार है? और अ, मेरा एक जो प्रश्न था वो पिछले दिन का है, मतलब आपने वृक्षायुर्वेद को बहुत ही अपनाया। और सर अ, मैं स्वयं एक आईसीआर स्टूडेंट हूँ, मतलब Indian Council of Agriculture Research, आप जानते ही होंगे।
great.
तो अम, हम क्या कर सकते हैं, मतलब ऑफिशियल वे से हम क्या कर सकते हैं कि वृक्षायुर्वेद और भी लोगों के पास है।
Okay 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 okay. तो सबसे पहले जो आपका पहला प्रश्न था, मैंने दर्शन शास्त्र पे इन डेप्थ कोई भी बात नहीं की, सीधा सीधा मैं आपको बता दे रहा हूं। तो मैंने जो भी बात की वो अधूरी बात की है, तो प्योरिटी पे नहीं जाएगा। मैंने क्या कहा था कि मैं ये श्लोक इसलिए दिखा रहा हूं कि हमारे शास्त्रों में फिजिक्स जैसा भी कंसेप्ट है, मतलब हम मेटेरियलिस्टिक वर्ल्ड को भी पढ़ रहे थे, सिर्फ मोक्ष नहीं प्राप्त करने की बात कर रहे थे। तो उसके लिए मैंने वैशेषिक दर्शन का एक उदाहरण दिया था। इन डेप्थ तो आपने जो कहा वही एग्जैक्ट फॉर्म है, ठीक है, कि it is not kind of Newton second law of motion, ठीक है। और दूसरा जो आपका प्रश्न है, पंतनगर यूनिवर्सिटी ने ऑलरेडी इसको as a project take up किया हुआ है। एशियन एग्री हिस्ट्री फाउंडेशन जो है, जो वाई एल नेने जी ने प्रारंभ की थी 1994 में, तो पंतनगर यूनिवर्सिटी ऑलरेडी कुणप जल पे मैंने देखा है, उनका पूरा रिसर्च है। आ, ठीक है। और पंतनगर को आप जानते हैं कितनी बड़ी यूनिवर्सिटी है, ठीक है। तो आप ये कर सकते हैं कि जैसे आ, हमारे पास क्या है कि हम प्रैक्टिस कर रहे हैं और मेरी पुस्तक भी है कृषि संहिता जो फ्लिपकार्ट पे भी उपलब्ध है, तो यहाँ पे भी आईसीआर को वो मैंने बुक दी है, तो उन्होंने कहा कि डेटा पॉइंट्स हम इस पे देखते हैं। तो आप ये कर सकते हो कि मैं कंटेंट आपको दे सकता हूँ कि ये प्रोसेस में दिया हुआ है, इसको ऑन ग्राउंड प्रैक्टिस करके उसके डेटा पॉइंट्स कलेक्ट होना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये चीज हमें बहुत पहले से समझती है कि पॉलिसी मेकिंग तब होती है जब उसके लिए प्रॉपर सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स होते हैं। हम इमोशंस पे, व्यवहार पे नहीं बोल सकते कि यार यार इतनी इतनी प्राचीन थी, इस नॉलेज को क्यों नहीं हम अप्लाई करते हैं। तो पहला स्टेप तो ये कर सकते हैं कि सारे डेटा पॉइंट्स, कितनी कॉस्टिंग है, उसका एक प्रोजेक्ट होना चाहिए कि इसकी एफिकेसी क्या है, इसमें क्या इंग्रेडिएंट्स आ रहे हैं, ठीक है। That should be first step. और अभी मैं अपने फ्रेंड के साथ प्राज्ञिक डॉट कॉम जो है उसमें एक मॉड्यूल पे काम कर रहा हूँ। वृक्षायुर्वेद देखिए ग्रंथ है, लेकिन जैसा मैंने कहा कि आज के टाइम में कैसे रिलेवेंट होगी, उसका मॉड्यूल पे मैं काम कर रहा हूँ और उसको एज अ कोर्स मैं शायद स्टूडेंट्स के लिए लॉन्च करूँ कि दो महीने का ये कोर्स है, इंटर्नशिप आप करो हमारे फार्म पर और इस मॉड्यूल को आप देखो। तो जब मैं वो मॉड्यूल बना लूंगा तो शायद आपसे शेयर कर सकता हूं, तो आप संपर्क में आ सकते हैं। तो एक इस तरह से हम वृक्षायुर्वेद में जरूर हेल्प कर सकते हैं। जी,
अ, बहुत अच्छा आपका आज का सेशन रहा है। हम मुझे जो एक प्रश्न पूछना है ये कि सांख्य दर्शन के अनुसार जब हम लोग डिबेट करते हैं भारतीय संस्कृति के अनुसार मानव सभ्यता की शुरुआत कब हुई थी, या फिर जब साइंस के आधार पर बात करते हैं तो हम लोगों के यहाँ एक चीज़ हो जाता है कि बिग बैंग थ्योरी के अनुसार शुरुआत हुई थी और उसी के आधार पर कुछ कुछ बहुत ज़्यादा डिबेट होता है। हम लोगों डिबेट क्या, बस ऐसे ही झगड़ा होकर रह जाता है, कुछ नहीं बोल पाते हैं इसमें। तो इस पर कुछ प्रकाश डालिए, बताइए कि आखिर मानव सभ्यता की शुरुआत कैसे हुई थी।
जो आपने प्रश्न किया है अगर उसको आपको टैकल करना या समझना है तो नासदीय सूक्त उसका प्रॉपर श्लोक है, या पुरुष सूक्त या हिरण गर्भ सूक्त, ये ऋग्वेद में आती है, ठीक है। और मेरे पॉडकास्ट में आप सुन सकते हैं, ये एक अलग लेवल का डिस्कशन जाएगा। तो नासदीय सूक्त जो मैंने अभी आपको वर्णन किया, जैसे ये कहेंगे कि बिग बैंग थ्योरी में सबसे पहले एक ब्लास्ट हुआ या सृजन हुआ मान लीजिए, तो हम ये भी तो प्रश्न कर सकते हैं कि ये चीज क्यों हुई, मतलब उसके पहले क्या था, आप वो बता दो। तो ये साइंस में क्या हो जाता है कि एट the end वो कहते हैं कि रैंडमनेस से सब कुछ हुआ, सब मतलब हो गया, ठीक है। लेकिन आ, हम ये जानते हैं कि बालू के कण से पेड़ नहीं निकल सकता है। वो अगर नीम का बीज है तो उसी से बीज निकल, पेड़ बनेगा। तो बीज में पहले पोटेंशियल होना चाहिए पेड़ बनने का। तो उसी तरह सृष्टि अगर कहीं से बनी है, अगर बनी है तो जिस भी चीज से बनी है उसमें पूरी सृष्टि थी ऑलरेडी।
पूरी सृष्टि थी ऑलरेडी और उसी से सृष्टि बनी है। तो नासदीय सूक्त इसके भी पहले चला जाता है। तो इसको थोड़ा अच्छे से अगर आप अंडरस्टैंड करेंगे कि नासदीय सूक्त क्या है, तो उसमें आप देखेंगे कि बात होती है कि रजोगुण आता है, मतलब सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण जो हम बात करते हैं ये बैलेंस में रहती है, इक्विलिब्रियम में रहती है, और यही जब टूटती है तो सृष्टि का निर्माण होता है। ये जब भी साम्य अवस्था में रहेगी, एक जैसी रहेगी, तो कोई भी सृष्टि का निर्माण नहीं होगा, ठीक है। और जब भी इनका बैलेंस बिगड़ता है तो सृष्टि बनती है। तो सबसे पहले सृष्टि का निर्माण हमने गुणों के आधार पर देखा, फिर हमने बताया कि नासदीय सूक्त को अगर आप स्टडी करने की कोशिश करते हैं वो आपको हेल्प करेगा। और अभी साइंस पे यह बात होती है कि हर पार्टिकल का एक इंट्रिंसिक मोशन है, जैसे आंख से जो दिख रहा है गति, मूवमेंट जो है वो तो चलिए होती ही है, लेकिन एटॉमिक लेवल पे, आणविक स्तर पे हर कण भी हिलती है, और जो कण नहीं हिलती है उसको आप जान ही नहीं सकते हैं, वो अव्यक्त है। तो रजोगुण अगर नहीं होगा, मतलब जो हम मूवमेंट कह रहे हैं, तो वो चीज एग्जिस्ट ही नहीं करेगी, वो अव्यक्त में चली जाएगी, व्यक्त ही नहीं होगी। तो थोड़ा सा ये कॉम्प्लिकेटेड डिस्कशन चला जाएगा क्योंकि ये बहुत सरल नहीं है। तो इस पे हमने ऑलरेडी बात की है हमारे पॉडकास्ट में, अगर आप सुनना चाहे तो सुन सकते हैं नासदीय सूक्त के बारे में। और पैरेलल ड्रॉ करने की कोशिश नहीं करेंगे, मैं मैंने बस जो साइंस को लाया था बस इसलिए कि ये टेम्परामेंट भी हमारा भी साइंटिफिक है, इसको आ, सिर्फ कर्मकांड की पद्धति नहीं जाननी है, वो तो है ही, ऐसा नहीं कि कर्मकांड बुरी या अच्छी चीज पे हम नहीं बात करें, वो भी व्यवहारिक है। अगर कर्मकांड नहीं होंगे तो विचार लुप्त ही हो जाते हैं, ठीक है। तो आप उन सूक्तों से सहारा ले सकते हैं, ठीक है। पुरुष सूक्त को आप देखिए और हिरण्यगर्भ सूक्त को।
जी हाँ, सबसे पहले रवि जी को बहुत बहुत धन्यवाद कि जैसे कि हम लोग हम गांव से रिलेटेड हैं तो मतलब बहुत सारा क्यूरियोसिटी आता है कि कोई जिस फील्ड में जाना चाहता है उससे भी कुछ अलग फील्ड बना सकते। जैसे कि रवि जी का ये जो मैं तीन साल से भले उनको बोलता नहीं, मैं उनके बारे में रिसर्च करता हूँ कि इंजीनियर थे और वो जाके जो प्राकृतिक नेचर है और नेचर से रिलेटेड जो जो भी है ग्रंथ हो या फिर उपनिषद हो मतलब वगैरह जो रिलेटेड है हमारे सभ्यता से, उस चीज को मतलब किस चीज किस कारण से उस चीज में इंटरेस्ट आया और नया जो यूज होता है उसको करने से लोग परहेज करते हैं कि नहीं नहीं ये चीज नहीं होगा, जो मेरा सदियों से चलता आ रहा है उसी को यूज करेंगे। उसके बाद से जो वेद है उसमें कोई जैसे हम लोग कोई उपवास करते हैं तो किसी को मैंने देखा कि इस साल मतलब जो उपवास हो रहा था तो उसमें कोई बोलता है कि मेरा इस नियम से करूंगा, कोई बोल रहा है मैं इस नियम इतना देर तक उपवास करूंगा, कि या, क्या ये जरूरी है कि उपवास करना जरूरी है तभी मेरा कि सभ्यता और संस्कृति बना रहेगा?
ओके, ठीक है। तो जैसे शुरुआत में मैंने जनेऊ का एग्जाम्पल दिया था, तो अब अगर कारण नहीं पता होगा तो आ, सही बात है कि उसको मन नहीं करेगा पालन करने का।
हाँ, वो
तो जनेऊ में जैसे हमने बोला कि याद करने के लिए कि आपके ऊपर उधार है, ऋण है, मातृ ऋण, पितृ ऋण, गुरु का ऋण, ऋषि का ऋण, उसी तरह उपवास की जो परंपरा रही है उसका क्या है कि जब आप सिर्फ भोजन आधारित रहते हैं, एक तो हेल्थ पर्सपेक्टिव, हम जो कहते हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग, फास्टिंग से हमारा शरीर शुद्ध होता है, ठीक है। तो सात्विकता का एक बेसिस है। आप अगर देखेंगे कि आप जब भी तामसिक भोजन करते हैं, जब भोजन को करते हैं तो आपका सोचने का तरीका अलग होगा। अगर आपने नोटिस किया, जब भी आप मांस मछली को खाते हैं, जो भी व्यक्ति खाते हैं, उनको जरूर पता है कि उनका बिहेवियर उसके बाद थोड़ा अलग होता है, ठीक है। तो भोजन का क्या होता है, मन पर प्रभाव होता है, सीधा सीधा बात यह है पहला, ठीक है। तो जब गुणों की बात आती है कि राजसिक गुण है, तामसिक गुण है, तो अध्यात्म में या परंपरा में सात्विकता का एक बेसिक रिक्वायरमेंट है। तो हम नियमों का पालन करते हैं, अनुशासन में आने के लिए सुबह उठते हैं, स्नान करते हैं, उपवास रखते हैं। तो उपवास करने से आप देखिए जो नवरात्र करते हैं उनका चेहरे का ग्लो पूरा चेंज हो जाता है उपवास करने के बाद, है कि नहीं? तो अगर हमने ना अंदर से अगर हम शुद्ध नहीं है, जो यम और नियम आता है ना पतंजलि योग सूत्र में, तो शायद हमारा बाहर देखने का नजरिया भी शुद्ध ना हो। तो परंपरा में इसलिए बांध दिया गया है ताकि हमें मन हो ना हो, हम उन चीजों को करते हैं और उसका लाभ हमें मिलता है। तो हर व्यक्ति क्या होता है कि उसका हाउ समझना नहीं चाहता। जैसे आपको क्यूरियोसिटी है कि नहीं हमको जानना है, तो इसको कहते हैं ज्ञान मार्गी, ज्ञान को प्राप्त करना चाहता है। लेकिन किसी को हमको जानने से मतलब नहीं है, हमको श्रद्धा है भगवान में, वो भक्ति मार्गी है। तो उसी तरह जो योग उसको है कि नहीं, उसको भक्ति में भी इंटरेस्ट नहीं है, नॉलेज में भी इंटरेस्ट नहीं है, उसको इंटरेस्ट है प्रैक्टिस में, तो वो चला जाता है राजयोग में। और इन तीनों में जिनको इंटरेस्ट नहीं है उनको ये इंटरेस्ट है कि मेरा सेल्फ इंप्रूवमेंट हो। तो सेल्फ इंप्रूवमेंट के लिए मतलब मुझे लोग पसंद करे, मैं ईगो नहीं दिखूं, मेरा दूसरों से झगड़ा नहीं हो, मेरी समझ बढ़ जाए। तो हम कहते हैं कि कर्म योगी बनो, अहंकार को त्यागना या सेल्फिशनेस को हटाना। तो हर व्यक्ति का अपना एक मेंटल बिहेवियर है और महर्षि जो हमारे हैं वो इन चीजों को समझते थे कि हर व्यक्ति को हर चीज आप नहीं बता सकते, ठीक है, और हर व्यक्ति को हर तरीका पसंद नहीं आएगा, लेकिन सबको ज्ञान होना चाहिए, सबको मुक्ति मिलनी चाहिए, सबका निश्रेयस होना चाहिए, अभ्युदय होना चाहिए। तो आपको पसंद नहीं आया, कोई और कर रहा है, वो बिना कारण करना चाह रहा है, तो वो भक्ति मार्ग है, वो श्रद्धा से कर रहा है। लेकिन सही बात है, आंसर को जरूर ढूंढना चाहिए कि उपवास करते क्यों हैं।
एक चीज होता है, कि उस दिन एक उपवास था जितिया का नाम के, तो एक को खाने का मन कर रहा था कि हमको अब सहन नहीं हो रहा है, हम खा लेंगे, तो हम मैं उसको बोला कि आप खा लीजिए, तो बोला कि नहीं ये तो विरुद्ध है नियम के, सारे एक साथ नियम कर रहे हैं, इतना बजे से इतना बजे करना है तो करना है। तो वो चीज आप क्या बोल सकते हैं कि अगर उसको मन कर रहा है खाने का और जबरदस्ती का फोर्स के किसी के फोर्स के थ्रू कर रहा है कि नहीं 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 आ, वो नहीं कर रहा है तो हम नहीं करें, तो ये सही है या गलत?
तो देखिए हम, हम हमने अभी अभी बात की ना कि हमको मन को ही तो वश में करना है।
कॉमन होता है उसमें।
हम हम पूरा प्रोसेस क्या था हमारा, मन का अगर हम सुनने लगे, जैसे हम बोलते हैं आज मेरा मूड ये कर रहा है, तो अगर हर चीज मूड पे करने लगे तो जीवन अनुशासनहीन हो जाएगा पहला। और आज आपने एक नियम तोड़ा है, शायद बाद में कुछ और नियम तोड़ो कि करने की क्या आवश्यकता है, क्योंकि भगवान तो हर जगह है, तो हम तो आ, मुझे जितिया करने की क्या जरूरत है, क्योंकि मैं अपने बेटे बेटे को ऐसे भी प्रेम करती हूँ। तो क्या होता है ना कि ये बहुत अच्छे से डिजाइन किया गया है हमारे, इसी को कहते हैं संस्कृति। संस्कृति से संस्कार बचता है, ठीक है। हर व्यक्ति को वाई आप नहीं बता सकते, दर्शन शास्त्र हर व्यक्ति के लिए नहीं है, लेकिन बेनिफिट अनुशासन से जरूर आता है, इसलिए नियम आने लगते हैं और सही ढंग से किए जाएं, और अगर कारण पता हो तो मजा बहुत आता है नियम का पालन करने में, है ना। ठीक है,
अविचल रघुवंशी जी का प्रश्न है कि अगर हमें भारतीय ज्ञान को सीखना है, जैसे भारतीय गणित, विज्ञान, तो कैसे करें?
ओके। इस पर जैसा मैंने शुरू में कहा कि हमारे मित्र के साथ मैं लगा हुआ हूं, प्राज्ञिक डॉट कॉम, जो kind of online Indic education, Bharat का ज्ञान विज्ञान, उसको पेड वर्जन में, फ्री का नहीं, ठीक है, एक कोर्स के रूप में, सर्टिफिकेट कोर्स हो या किसी भी प्रकार से, उसको हम लोग स्ट्रक्चर्ड वे में देने की कोशिश कर रहे हैं। हमारा प्रयास अभी जारी है। उसमें मैं एक एजुकेटर के रूप में हूँ, मैं को फाउंडर नहीं हूँ, मतलब मैं यहाँ पर पढ़ाऊंगा, जैसे कि वृक्षायुर्वेद एक टॉपिक है, या गौपालन हो, या जैसे आज का अगर दर्शन शास्त्र पे बात करें कि भारत आ, के टेक्स्ट में है क्या, इसका भी नॉलेज होना चाहिए। हम डेप्थ में ज्ञान में जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जिज्ञासा देना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम किसी में क्यूरियोसिटी डाल देना कि जानना है जानना है, तो वो खुद ज्यादा अच्छे से जानने का प्रयास करेगा। इसलिए स्वाध्याय भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमारा प्रयास रहेगा। और आ, जो पॉडकास्ट चैनल हमने बताया उस पर हमने मैथ्स की भी बात की, और अगर मैं बात करूं मैथ्स के लिए डॉक्टर सी के राजू जी को आप सुनो, अगर इंग्लिश मतलब में कोई प्रॉब्लम नहीं है समझने में, ठीक है। धर्म के फंडामेंटल्स में अगर आप बात करो तो राजीव मल्होत्रा जी के पुस्तक को पढ़ो, ठीक है। एक फंडामेंटल फ्रेमवर्क जरूर होना चाहिए, सीधा कूद नहीं जाना है, क्योंकि मिसट्रांसलेशन बहुत हुए हैं, गलत प्रिंट किया गया है, कई टेक्स्ट को तोड़ा गया है, मरोड़ा गया है, शुद्ध रूप में नहीं मिल पाता है। तो गुरु को ढूंढो आप, ज्यादा बेहतर है, रेदर देन इंटरनेट में जाने की कोशिश करो। और एक ऑर्गेनाइजेशन का मैं नाम ले रहा हूँ, सेंटर फॉर सिविलाइजेशनल स्टडीज, ठीक है, सेंटर फॉर सिविलाइजेशनल स्टडीज जिसके डायरेक्टर हैं महोदय रविशंकर जी, वहां पर उपनिषद का भी ज्ञान जो है उसका भी कोर्स आया हुआ है। अगर बिगिनर्स कोर्स लेना है, बेसिक लेवल का कोर्स लेना है, और आ, उनसे भी मैं अप्रत्यक्ष रूप से जुड़ा हुआ हूँ, कुछ कार्यों में मैं लगा हुआ हूँ, आने वाले समय में वो भी जानकारी हो जाएगी। और मेरा एक रिसर्च पेपर पब्लिश हो रहा है जर्नल decolonisation of mind. ये जो मानसिकता है कि विश्व से घूमकर जब हमारा ज्ञान आता है तब हमें पसंद आता है, और ये जो विश्वास हो गया ना कि ट्रेडिशंस को छोड़ना मॉडर्निटी है, आप अगर आगे बढ़ रहे हैं मतलब परंपराओं को छोड़ो, और दूसरा वेस्ट की ओर जाना मॉडर्निटी है, अगर आगे जा रहे हैं तो वेस्ट को फॉलो करो। और फिर उसी प्रकार हम जापान की तारीफ करने लग जाते हैं जो अपनी परंपराओं को बचा के रखा था, समुराई, समुराई परंपरा हो या जांग बुद्धिज्म हो, ठीक है। तो ट्रेडिशंस और प्रोग्रेसिव बिहेवियर दोनों साथ में जा सकते हैं, पहले तो ये समझना। और मॉडर्निटी मतलब ये नहीं है कि हम वेस्ट को कॉपी करें, मॉडर्निटी विचार में होनी चाहिए, थॉट में, कि आप इनोवेट कर सको, कुछ क्रिएट कर सको। अगर क्रिएट नहीं करेंगे हम, सीधी बात है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी नहीं बनेगी। तक्षशिला था तो चाणक्य थे, चाणक्य थे तो चंद्रगुप्त मौर्य आए, तब ये राष्ट्र बना है। मतलब इकोसिस्टम, यूनिवर्सिटी थी ऑलरेडी जो नए सोच को प्रमोट करती थी, तभी जाके चंद्रगुप्त मौर्य का भी निर्माण हुआ है, ठीक है। और ये जो गणित है ना, जो हमने कहा कि कैलकुलस भारत ने दिया है, तो सोलहवीं शताब्दी में यस जेशुट नाम के व्यक्ति ने कोचिन में से ट्रिगोनोमेट्रिक टेबल वो यहाँ की लाइब्रेरी से लेके गया था, जिसमें दस डेसिमल प्लेस तक ट्रिगोनोमेट्रिक टेबल थी, और उससे नेविगेशन में सहारा मिला वेस्टर्नर्स को। नाव को समुद्र में कैसे चलाना है, इसके लिए आपको लॉन्गिट्यूड, लैटिट्यूड, अर्थ की समझ होनी चाहिए, कैलकुलस और ट्रिगोनोमेट्री की समझ होनी चाहिए। उस समझ के बाद आप तक फॉरेनर पहुंचे हैं, फॉरेन इन्वेडर्स, उनकी नाव पहुंची है। अगर नाव चलाना ही नहीं आता, समुद्र में किधर जाना है, तो आप तक कोई पहुंचेगा कैसे? तो गणित का देखिए कहां पर इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। तो ज्ञान जो है वो कई इंडस्ट्रीज को खड़ा करता है, और उस ज्ञान को जानने समझने के लिए चेतना, अवेयरनेस बढ़ानी बहुत जरूरी है। इंडिया को भारत बनना पड़ेगा।
कि जैसे बच्चों के लिए कुछ बच्चों के लिए कुछ ज्ञान है, जैसे उन लोगों को कैसे पढ़ाना है बच्चों को। अभी के समय में क्या हो गया है कि हम लोग बच्चे बड़े हो रहे हैं लेकिन वो वो कुछ समझ नहीं पा रहे हैं, सीख नहीं पा रहे हैं। और फिर कोई उस उस प्रकार कोई ग्रंथ है जो कि बच्चों को पहले शुरू से।
ओके, नहीं देखिए, पहले जो हम वेद को चार हिस्सों में बांटते हैं, पहले कहते हैं संहिता, ब्राह्मण, हम कहते हैं अरण्यक और फिर कहते हैं उपनिषद। ये चार डिवीज़न होता है, ठीक है, हमारे वेदों का। तो उपनिषद सबसे ज़्यादा लोगों को पसंद आते, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा गूढ़ ज्ञान रहता है। लेकिन शुरुआत में क्या होता है, संहिता जो हम बोलते हैं, तो गुरुकुल में क्या है ना, याद करवाया जाता था, श्लोक का सही सही उच्चारण पहले करवाया जाता था। तो जैसा मैंने आपको कहा कि एकदम छोटे जो बच्चे हैं उनको अनुशासन ही अगर आपने दिलवा दिया ना, उनके भोजन पे, उनके निद्रा पे, दिनचर्या पे आ, भी आपने अगर ध्यान रख लिया, उनको श्लोक रटवा दिया, उनको पाठ करने का अगर आदत आपने डलवा दिया, बहुत ही अच्छी प्रवृत्ति बनेगी। मैं आपको बता दे रहा हूं, क्योंकि मंत्र का अर्थ जाने बिना मंत्र का बेनिफिट लिया जाता है, क्योंकि मंत्र ध्वनि है और साउंड का बेनिफिट मिलता है। इसलिए गायत्री मंत्र का अर्थ कई व्यक्तियों को नहीं मालूम है, बेनिफिट कैसे मिलता है। तो उसी तरह आप मंत्र उच्चारण अभ्यास जरूर करवाओ, ठीक है। ये और विद्यालय चिन्मया मिशन की विद्यालय है, विवेकानंद मिशन के विद्यालय है, विद्या भारती है, जैसे सरस्वती विद्या मंदिर है, डीए भी है, कई ऐसे विद्यालय भी हैं अगर आपके क्षेत्र में है तो ये जरूर ऐसे बिहेवियर को जरूर आदत जरूर डलवाते हैं। मतलब एटलीस्ट मैं जैसे सरस्वती विद्या मंदिर से आता हूँ तो मैंने चलो तारीफ नहीं की है कभी अपने ग्रंथों की, लेकिन एटलीस्ट बुराई भी नहीं की थी, ठीक है, कभी हीन भावना से नहीं देखा था। और कई वर्षों बाद भगवत गीता को समझने के प्रयास में, कृषि को समझने के प्रयास में, वृक्षायुर्वेद को समझने के प्रयास में मैं यहाँ तक आ गया और पता चला कि ये बहुत बड़ा खजाना है। जो नब्बे लाख ग्रंथ जले थे ना, तो सब में यज्ञ परंपरा नहीं रही होगी, है ना, ठीक है। पांच लाख से ज्यादा संस्कृत में वोकैबुलरी आप जान सकते हैं। बहुत मैं कंजर्वेटिव में बोल रहा हूँ, पांच लाख शब्द से कई ज्यादा हैं, तो कई शब्द होंगे मोक्ष के अलावा भी, है ना। तो बच्चों को उतना समझाने की जरूरत नहीं है, एक एज आएगा बारह तेरह पंद्रह सौ के बाद आप क्यूरियोसिटी डेवलप करो, जिज्ञासा, जानने की जिज्ञासा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रेदर देन कि उनको जबरदस्ती पढ़ाने की कोशिश करो। हाँ, अनुशासन इंपॉर्टेंट है।
तो वेदांत दर्शन में आपने बताया जागृत निद्रा, सुसुप्ति और तुरीय, तो उसमें सुसुप्ति ये कौन सा फेज है या फिर?
जब आप सोते हैं और कोई भी सपना नहीं आए अगर, ठीक है, सो आपको कैसा लगता है? सुबह उठने के बाद लगता है बड़ा कंप्लीट नींद हुआ है,
जी।
क्योंकि मन विचलित नहीं था सोने के समय, ठीक है। और अगर शरीर में दर्द हो और ऐसा नींद आ जाए जिसमें कोई सपना नहीं है, तो आपको दर्द का भी अनुभव नहीं होता है, ठीक है। तो हम कहते हैं कि ये वाला जो स्टेट है सुषुप्ति, ये तूर्य के क्लोज है, मतलब जो जो आपका रियल नेचर है वो पेनलेस है, उसको कोई दर्द अनुभव नहीं होता और सुख की भी अनुभूति नहीं होती है। ये भी मैं बता दे रहा हूं आपको। Anand is not again the bliss. तो ये जागृत से जैसे जैसे दूर आप जाते जा रहे हैं, निद्रा, सुषुप्ति, तुरीय, तो उतना उतना आप अपने रियल नेचर की ओर जाते हैं। It's it's like that. तो उसमें दर्द का अनुभव नहीं होता है, परेशानियां नहीं होती हैं, ठीक है। तो तुरीय वही मोड है जो हम कहते हैं सच्चित आनंद, एकदम ठीक है?
हाँ, और, और एक और एक प्रश्न था मेरा कि आपने प्रमाण में प्रत्यक्ष प्रमाण, अनुमान प्रमाण और एक शाब्दिक प्रमाण भी होता है, अगर मैं गलत नहीं हूँ। तो आ, हम हमारा जो नॉलेज है इंडिक सिस्टम्स का, ये काफी मतलब लिमिटेड नहीं है फिजिकल तक, हम ऐसा बात करें तो। और आजकल के जो अल्ट्रा साइंटिफिक पीपल है उनको फिजिकल के सामने कुछ समझ नहीं आता है, तो फिर प्रत्यक्ष प्रमाण हम हर एक चीज का नहीं दे पाते हैं। उसके बाद में अगर अनुमान पे आते हैं तो वो अनुमान से थोड़ा झिझकते हैं कि नहीं, मतलब ये कोई साइंटिफिक वे नहीं है ऐसा समझते हैं। और तीसरा, अगर हम शब्द प्रमाण पे आते हैं तो हमारे टेक्स्ट पे तो अभी विश्वास ही नहीं है लोगों का। तो अगर इंडिक नॉलेज सिस्टम को आगे बढ़ाना है तो क्या हमारे पास रास्ता हो सकता है? सिर्फ दर्शन की प्रैक्टिस करना यही हो सकता है या फिर?
ओके सो आपने देखा कि अगर आप ज़्यादा देर तक सांस लेते हैं, लंबी सांस लेते हैं तो आपका स्ट्रेस रिलीज़ हो जाता है, ये पता है आपको? या आप प्राणायाम करते हैं तो थोड़ा अच्छा लगता है। जो भी प्रोसेस करें, सुदर्शन क्रिया करें, योग निद्रा करें, ये एक्सपीरियंस में आ गया। इसका मतलब उस टेक्स्ट में जो भी बातें लिखी हुई हैं, अगर एक सौ पंचानवे है, एक सौ बानवे सूक्त है, उसकी चार बातें हमने अप्लाई की, उसका रिज़ल्ट मिला। इसका मतलब सामने वाला जिसने लिखा है वो टेक्स्ट, महर्षि पतंजलि ने जो लिखा है, वो बाकी कोरी कल्पना नहीं होगी, ठीक है? तो आप जितनी चीज़ों को अप्लाई करते जाओ, आपको ना, मैंने जैसे कहा था ना, शब्दों में आप बांधते हो वो पर, अपरा विद्या है, और शब्दों से सेटिस्फाई नहीं कर सकते सामने वाले को। तो सामने वाले को कहना है कि आप अनुभव के स्तर पर जाओ। तो अनुभव में मतलब मेरे साथ जो है, जो योग की प्रक्रिया है, आप योग ही करो ना। योग को तुरंत पूरी दुनिया ने क्यों एक्सेप्ट कर लिया? क्योंकि इसमें कोई थॉट नहीं है, it's action, it's an action. तो उसी प्रकार आपने यज्ञ नहीं किया है कभी, आपने अग्निहोत्र किए होंगे अगर, तो पता चला होगा कि इसका प्रभाव क्या होता है। हर व्यक्ति को पता है कि मंदिर जाने पर अलग मन पे प्रभाव पड़ता है, घंटी बजाते ही। भगवान तो हर जगह है, घर से भी हम प्रार्थना कर सकते हैं, लेकिन मंदिर क्यों जाते हैं? क्योंकि वहाँ पर हमको कंट्रोल नहीं करना पड़ता है मन को, वहाँ ऑटोमेटिक हो जाता है, ठीक है। तो आपको जो समझने के प्रयास में नहीं है तो उनको तो आप समझा भी नहीं सकते, ठीक है। लेकिन आप, आपने अगर देखा होगा इस्कॉन का अगर ट्रेंड देखा होगा तो पूरे दुनिया से जो, जो कृष्ण भक्ति में जा रहे हैं, तो ये ऐसे अचानक से नहीं हुआ है, उन्होंने पढ़ा होगा भगवत गीता एटलीस्ट जो है वो क्यों लोगों को अप्रोच कर पाती है ज्यादा अच्छे से, क्योंकि Bhagavad Gita is the summary of Veda and Upanishad, summary है वो, और उसमें कई बातें हैं, पावर पैक्ड है, 700 श्लोक में पावर पैक्ड नॉलेज है। तो हर व्यक्ति कुछ ना कुछ ढूंढ लेता है, गुस्सा कंट्रोल करना ढूंढ लेता है, कोई आ, किसी की मृत्यु हो गई है, अगर किसी उसके चिर परिचित की मृत्यु हो गई तो उसको अगर उसने पढ़ा कि अरे यार जन्म मृत्यु चक्र है दोबारा होता है, तो कुछ क्षण के लिए उसका दुख भी कम हो सकता है कि वो कहीं गया नहीं है, कहीं और चला गया होगा। तो भगवत गीता में क्योंकि ज्यादा बड़े डायमेंशन को कवर करता है तो ज्यादा लोगों को अप्रिशिएट करता है, और जब उपनिषद पे आते हैं और दर्शन शास्त्र, ये हो जाता है स्पेशलाइजेशन, ये व्यक्तियों को अट्रैक्ट नहीं करेगा, आ, है ना। तो प्रैक्टिसेस ही ठीक है, बट ये नहीं बताना है कि योग is for health only and mental health and अध्यात्म इज ओनली फॉर डिप्रेशन। अगर डिप्रेशन में तो हमें स्पिरिचुअलिटी में जानी चाहिए। ये सॉल्व करता है और बहुत लोग इसी से आए भी हैं, डिप्रेस होके लाइफ में फेलियर देख के भी आते हैं कुछ लोग स्पिरिचुअलिटी में, और बट स्पिरिचुअलिटी आपको और अच्छे स्तर पर ले जा जाता है। इट्स नॉट आपका प्रॉब्लम जस्ट सॉल्व करता है, आपको ही बदल के रख देता है।
और एक आखिरी बस मेरा प्रश्न था, <laughs> सॉरी। तो आपने बताया कि महत के बाद अहंकार आता है और उसके बाद तीन तत्व आते हैं, जो गुण है, सत्व, रज और तमस। तो अ, मैंने कहीं तो पढ़ा था कि जो अ, सत्व, रज और तमस जो इंसान के अंदर होते हैं, जो गुण होते हैं किसी व्यक्ति के, वो जो प्रकृति से भी इन्फ्लुएंस होते हैं। मतलब कुछ समय का मुझे लगता है कि दो सुबह दो से छह बजे तक समय जो है वो सत्व प्रकृति का होता है, ऐसे कहीं तो पढ़ा था। तो अगर आप कहते हैं कि अहंकार ये इंडिविजुअलिज्म से लिंक है और उसके बाद में ये ती, तीनों गुण आते हैं, तो ये प्रकृति का इन्फ्लुएंस कैसे होता है इंडिविजुअल पर?
ओके, देखिए वो हायरार्की में मैंने उस डायग्राम में मैं ऐसा बता नहीं सकता था कि पहले भी सत्वरज तम था, वो उसका बैलेंस टूटा और फिर आगे जाकर उससे ज्ञानेंद्रियाँ जो कर्मेंद्रियाँ या पंचतत्व जो हम बात की, वो, वो फ्लो डायग्राम में मजबूरी है कि वैसे मैंने बनाया, ऐसा नहीं कि प्रकृति मतलब गुण वहां पर आया था, गुण तो पहले भी है, प्रकृति में ही एक्चुअली गुण है, ठीक है।
हाँ।
हाँ, लेकिन उसके पहले महत्व या अहंकार देने का क्या मतलब है कि गुणों को आप कंट्रोल कर सकते हैं आपकी फूड हैबिट से, आपके दोस्त कौन है, आप क्या पढ़ रहे हैं, आपके आचार व्यवहार से, जो आश्रम में परंपरा है कि सुबह उठना है, ब्रह्म मुहूर्त में उठना है, ये चीजें हम क्यों करते हैं, मतलब गौ पालन करना या दान पुण्य करना, ये आप में सात्विकता को बढ़ाता है, है ना। तो ये जो पूरा प्रोसेस है, जब तक आप एलिजिबल नहीं आध्यात्मिक जर्नी के लिए, वो पूरा डायमेंशन तपस्या का ही डायमेंशन है। आपको स्पिरिचुअल जर्नी आपकी स्टार्ट ही नहीं हुई है, आप तो डिसिप्लिन ही अभी सीख रहे हैं, ठीक है। So that's how it works कि हमें एक, एक सिखाया जा रहा है अप्रोच कि कैसे सात्विक बनना है।
राज जी का प्रश्न है, क्या हमें वेद पढ़ने के लिए आर क्या हमें वेद पढ़ने के लिए आर्य समाज संस्थान के पास ही जाना होगा या और कोई संस्था है? ये हम कैसे जानेंगे कि प्रमाणिक संस्था कौन है?
देखिए वेद हम क्यों पढ़ने जा रहे हैं, मतलब साठ हजार सत्तर हजार से कई ज्यादा श्लोक है, तो सिर्फ ऋग्वेद में अगर बताएं, जैसे आ, वो परंपरा से आती है, मतलब गुरुकुल में आप जा सकते हैं, कई गुरुकुल हैं ऑलरेडी, करनाल में है, हरियाणा में है, ठीक है। हमारे मित्र हैं धनंजय जी, यहीं बोकारो के, चास चंदन क्यारी क्षेत्र से आते हैं तो एक गुरुकुल है, आप वहां भी जा सकते हैं। सेल्फ स्टडी करने जा रहे हैं तो किसी एक सूक्त पे आप करो, या दर्शन शास्त्र जो लिमिटेड है, मतलब सौ सूक्त है, डेढ़ सौ है, दो सौ सूक्त है, जैसे वैशेषिक दर्शन में एक सौ सत्तर सूक्त ही है। अब जहां साठ हजार सत्तर हजार सूक्त है और जो नॉर्मल संस्कृत नहीं है, इट्स उसका उच्चारण भी अलग ढंग से होता है और उसके लिए आपको निरुक्त आनी चाहिए, वेदांग आनी चाहिए, जो हम बात करते हैं, व्याकरण, अष्टाध्यायी, निरुक्त ग्रंथ, शिक्षा, ज्योतिष, तो बहुत ज्यादा एग्जॉस्टिव है और ये कई समय लगता है। ये एक साल में आप वेद नहीं समझ सकते, ना मैं समझ सकता हूँ जब तक उस परंपरा में नहीं गया हूँ। हाँ, कुछ क्यूरियोसिटी के लिए कुछ श्लोक पे आप समझने की कोशिश कर सकते हैं, जैसे ब्रह्मांड के क्रिएशन में हमने बात की नासदीय सूक्त है, वर्ण व्यवस्था आती है पुरुष सूक्त से, तो लेकिन वेद को पूरा पढ़ने ना जाए, आप सिर्फ भगवत गीता भी संभाल ले या फिर कुछ उपनिषद हैं, जैसे छह नौ उपनिषद आते हैं एक साथ, तीन सौ पेज की ही पुस्तक है, गीता प्रेस की है, आप वो पढ़ सकते हैं। लेकिन न्याय दर्शन पे पहले कमांड कर लीजिए, क्योंकि ये जज करना कि क्या सही है क्या गलत है, आ, है ना, वो सत्य का जो प्रामाणिकता है उसकी समझ न्याय दर्शन आपको समझाएगी। तो पहले न्याय दर्शन पे तो कमांड आप कर ही लो, ठीक है। और ये जैसे आर्य समाज आर ईश्वर को नकारता है तो आ, पुरुष तत्व, ब्रह्म तत्व ऐसे शब्द के प्रयोग होते हैं, शिव दर्शन में शिव और शक्ति पे प्रयोग होते हैं। तो आ, इस शास्त्र को समझने के लिए आप उनके संस्थान पर जा सकते हैं, लेकिन उनकी क्या विचारधारा है उसको आपको पूरी आत्मसात करने की जरूरत नहीं, ये आपका थॉट प्रोसेस होना चाहिए। हम कह रहे हैं ना कि ज्ञान जहां से मिल रहा है वो लेना चाहिए, ठीक है। और आर्य समाज ने दर्शन शास्त्र पे बहुत अच्छा कमांड किया था। मैं भी बहुत मतलब एक समस्या मेरे में भी रही थी कि आर्य समाज जैसे पुराण को नहीं बात करता है, सिर्फ वेद पे बात करता है, पुराण पे बात नहीं किया, मतलब मूर्ति और मंदिर फिर आपके चले गए, रामायण और महाभारत पे समस्या होगी। तो ये मतभेद वाला टॉपिक है पूरा का पूरा। और हमें, मैंने अब बोला ना कि साइंटिफिक टेम्परामेंट डेवलप कीजिए, हर चीज में पैराडॉक्स है, तो प्योरिटी पे नहीं चाहिए कि ये संस्थान ने ये गड़बड़ किया, इसने ये किया है, आप नॉलेज लो और आप उससे संतुष्ट रहो, ठीक है। और ये टॉपिक एक अलग लेवल पे कि अद्वैत, द्वैत, मूर्ति पूजक जो मूर्ति को नहीं मानते हैं, it's a whole new level of discussion और जिसमें हमें शास्त्रार्थ करनी पड़ेगी, ठीक है। और मैं आर्य समाज से नहीं आता हूं, अगर आपको अगर ऐसा कुछ है, मैंने आउट ऑफ क्यूरियोसिटी उनसे पढ़ा है क्योंकि उनका ज्ञान बहुत अच्छा लगा मुझे।
आप अभी बता रहे थे किसी वेबसाइट पे आप काम कर रहे हैं जिसपे स्वाध्याय के लिए ऑप्शन अवेलेबल था, वो उसके लिए।
Okay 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 okay. So uh, मेरे मित्र के uh, का वो वेबसाइट है, मैं उसमें को फाउंडर नहीं हूँ। P R A G double E K Prageek dot com. और दूसरा सेंटर फॉर सिविलाइजेशनल स्टडीज, ठीक है, सेंटर फॉर सिविलाइजेशनल स्टडीज, ठीक है। और तीसरा अगर आप जानना चाहे तो Bhishma school of Indic studies, ये भी बहुत फेमस है। ये तीन आपको मैंने बता दिया, ठीक है। और ट्विटर पर आप मेरे से कनेक्ट हो सकते हो। ट्विटर पर अगर आप कनेक्ट होते हो तो वहां पर मैं कई ऑर्गेनाइजेशन को शेयर कर सकता हूं।